हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि हमेशा की तरह आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? करनी भी चाहिए भाई, करनी भी चाहिए, क्योंकि एग्जाम्स के लिए तैयारी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपके बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं भाई अपने चैप्टर के बारे में जो हम कंटिन्यू कर रहे हैं। कौन सा था हमारा चैप्टर? vanshagati tatha vividhata ke sidhant, जिसको हम क्या बोलते हैं? Principles of inheritance and variation. हम्म, चलो लास्ट क्लास में हम लोगों ने बहुत सारी बातें कर ली थी, अब उससे आगे बढ़ने का समय आ गया है। हम्म, तो चलो छोटा सा रिकैप ले लेते हैं। हम्म, फटाफट से क्या बात करी थी? तो हमने पहले लॉ के बारे में बात करी थी, ठीक है। पहला लॉ जो था हमारे पास है ना, फर्स्ट लॉ जिसको हमने बोला फर्स्ट लॉ, ठीक है। इसमें हमने बात करी थी कि यहाँ पर क्या था, इस फर्स्ट लॉ में यहाँ पे क्या था, जो एक जनक था, ठीक है, जो एक जनक था वो क्या था कि भाई एक जनक मतलब कि बोल सकते हैं, वैसे तो दो जनक है वहां पे, ठीक है। तो एक जनक कैसा था? लंबा था। एक जनक क्या था? बौना था। ऐसे बोल रही हूं मैं, हम्म, कि दोनों क्या है, दोनों अलग अलग हैं, दोनों अलग हैं, यहाँ लिख देती हूँ, कभी आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। एक जनक हमारा कैसा था? लंबा था, ठीक है, मेंडल जी के हिसाब से। दूसरा क्या था भाई? बौना था, उन्होंने कहा, है ना। अब जब इन दोनों का क्या कराया गया, संकरण कराया, क्रॉस कराया इन दोनों का, इन दोनों का जब क्रॉस कराया तो हमको क्या मिला भाई? लंबी संतति मिली थी हमको, है ना, लंबा मिला था, ठीक है, जो क्या था, जो प्रभावी था उनके हिसाब से, जो प्रभावी था, ठीक है। और इसको उन्होंने क्या कहा था? Capital T small T, capital T small T, ठीक है, इसको बोला था इन्होंने, करेक्ट, यही था। कैसे कि भाई ये कैपिटल टी कैपिटल टी था, ये स्मॉल टी स्मॉल टी था, इसके हिसाब से क्या मिल गया इनको? कैपिटल टी और स्मॉल टी मिल गया, ठीक है ना। चलो ठीक है, एग्री करते हैं। तो ये था हमारा भैया अभी तक का लास्ट तक का रिकैप, बहुत छोटू सू, ठीक है, छोटू सा। अब इसको आगे बढ़ाते हैं कि आज हम एक्चुअली में क्या देखने जा रहे हैं, आज हम क्या बात करने जा रहे हैं, अपूर्ण प्रभाविता के बारे में बात करेंगे हम, ठीक है, अपूर्ण प्रभाविता, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, इनकम्प्लीट डोमिनेंस बोलते हैं। इनकम्प्लीट, अपूर्ण, देखो अपने आप से ही बता रहा है ये, है ना, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। पहला तो ये देखेंगे, दूसरा क्या देखेंगे हम, सह प्रभाविता। सह प्रभाविता, सह का मतलब क्या होता है, साथ में, ठीक है, सहकर्मी यानी कि कोवर्कर्स, ठीक है, क्या हुआ, सहकर्मी यानी कि कोवर्कर्स। तो ये क्या है, सह प्रभाविता यानी कि जो प्रभाव हो रहा है उसके साथ, ठीक है। तो इसको क्या बोला हमने, को डोमिनेंस, ठीक है, क्या हुआ? कोडोमिनेंस। ठीक है, ये हम बात करने जा रहे हैं। अब अगर मैं इस अपूर्ण प्रभाविता की बात करती हूँ तो ये क्या होता है यहाँ पर? ये अपूर्ण प्रभाविता क्या कहलाते हैं? यही कहलाते हैं मेंडलवाद। ये क्या कहलाया आपका? मेंडलवाद। ठीक है, क्या कहलाएगा ये? मेंडलवाद। ठीक है, क्यों कहा जाएगा ये भी सब हम लोग कुछ डिस्कस करेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। फिर अगर मैं सह प्रभाविता की बात करती हूँ तो भाई ये मेंडल जी ने नहीं दिया था, यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है, ये दूसरे वैज्ञानिकों ने जो क्या किया था प्रयोग करते करते और इनके जो है इनके जो प्रयोग थे उसकी जांच करते करते दूसरे वैज्ञानिकों ने ये दिया था। हम्म, चलो ठीक है। अब क्योंकि इन प्रयोगों को जब यहाँ पर किया गया है ना, जब इन प्रयोगों को यहाँ पर किया गया फिर रिजल्ट देखा तो मेंडल जी के लॉ से मैच नहीं कर रहे थे, है ना, मेंडल जी का जो लॉ था उससे मैच नहीं कर रहे थे, इसका रिजल्ट तो कुछ और ही आया था। इस वजह से ये दूसरे वैज्ञानिकों ने दिया था और ये कह रहे थे कि भाई मेंडल जी के जो रिजल्ट हैं हम उनके साथ सेटिस्फाई नहीं है क्योंकि वो मैच नहीं कर रहे हैं। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। आज हम क्या देखेंगे, हमने क्या बता दिया भाई, अपूर्ण प्रभाविता और सह प्रभाविता हम यहाँ देखने जा रहे हैं। ठीक है, चलो तो अगर मैं संकर पूर्वज संकरण की बात करती हूँ पहले कि भाई क्या इसको बैक क्रॉस कहते हैं, तो इसकी खोज किसने की थी? हेमलॉन और उनके सहयोगियों ने करी थी, हेमलॉन जी ने और उनके सहयोगियों ने करी थी। ठीक है, फिर यहाँ पर एफ वन पीढ़ी में जब आ, संकरण कराया गया, ठीक है, एफ वन पीढ़ी में पीढ़ी का जो संकरण था वो क्या था, प्रभावी या अप्रभावी जनक के साथ क्रॉस कराया जाता है, तो संकर पूर्वज संकरण कहते हैं। समझो क्या कहते हैं कि सपोज करो दो जन, ये क्या है हमारे पास जनक जो है, ठीक है, जनक जो है तो एक आ, प्रभावी एक अप्रभावी, ठीक है, कि भैया हमने क्या बोला, एक प्रभावी है, ठीक है, एक अप्रभावी है, ठीक है। तो मैं एक सपोज करके एक एग्जाम्पल ले रही हूँ कि जो प्रभावी है वो हमारे पास P1 है, ठीक है, या कैपिटल P पे कैपिटल P ले लो और ये क्या है स्मॉल p small p, एक जस्ट एग्जाम्पल के लिए, हम्म ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या बोला, इससे हमको क्या मिला, इससे हमको मिलेगा भाई एक कैपिटल P और एक स्मॉल p मिल जाएगा इससे हमको, है ना। तो इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि F1 पीढ़ी का संकरण प्रभावी या अप्रभावी जनक के साथ क्रॉस कराया जाता है, यानी कि ये हमारे पास क्या आया था, ये हमारे पास F1 आई थी, F1 पीढ़ी, ठीक है, ये हमारे पास F1 पीढ़ी आई थी। अब ये जो F1 पीढ़ी है इसका किसके साथ कराएंगे, इसको प्रभावी या अप्रभावी जनक के साथ जो क्रॉस कराएंगे, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, संकर पूर्वज, संकर पूर्वज, ठीक है। पूर्वज मतलब कि कि भाई ये जो F1 पीढ़ी है यहाँ क्या है, ये ये पूर्वज कहलाएंगे, ये पूर्वज कहलाएंगे किसके, जो यहाँ पर नया रिजल्ट आएगा, ठीक है, यहाँ जो नई संतति आएगी, ठीक है, उसके क्या हुए, ये एफ वन पीढ़ी पूर्वज हुए। क्लियर इतनी बात? ठीक है, चलो फिर हमारे पास आता है परीक्षण संकरण, यानी कि जिसको हमने क्या, परीक्षण क्या होता है, ऑब्वियसली बात है टेस्ट होता है, परीक्षा यानी कि एग्जाम यानी कि टेस्ट। तो जब पादप का संकरण जो है शुद्ध अप्रभावी जनक के साथ कराया जाता है तो 50% अप्रभावी लक्षण वाली संतति का उत्पन्न, संतति जो है होती है वो उत्पन्न होती है, ठीक है। ठीक है, हमने यहाँ पे क्या बोला कि जब पादप है कोई, है ना, ये क्या है, एक पादप है, इसका संकरण करा रहे हैं, ठीक है, किसके साथ कराया, शुद्ध अप्रभावी, है ना, शुद्ध अप्रभावी के साथ करा रहे हैं। तो यहां से, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो संतति पैदा हो रही है वो 50% क्या है, वो 50% क्या है, अप्रभावी लक्षण वाली संतान पैदा होगी, ठीक है, और इसी को हमने परीक्षण संकरण कहा। क्लियर इतनी बात? हम्म, ठीक है, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या बात कर रहे हैं, हमने बात करी अपूर्ण की, ठीक है, किसकी बात करी हमने, अपूर्ण यानी कि इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात कर रहे हैं ना हम लोग अभी। तो यहाँ पर अगर मैं अपूर्ण लिखती हूँ, ठीक है, अपूर्ण प्रभाविता, अगर मैं यहाँ अपूर्ण प्रभाविता की बात कर रही हूँ तो यहाँ पर क्या है, अपूर्ण प्रभाविता में मैं क्या लिखूंगी कि यहाँ पर संतति जो मिलती है, यहाँ पर जो संतति मिलती है वो कैसी है, वो यहाँ जो संतति मिलेगी वो कैसी होगी, अलग होगी, ठीक है, मिलती है वो कैसी होगी, अलग मिलेगी, ठीक है। किसी, अ, मतलब जो, अ, कोई भी किसी पर कोई भी प्रभाव नहीं डालेगा, इसका मतलब ये हुआ कि भाई यहाँ पर किसी ने किसी पर कोई प्रभाव नहीं डाला। यहाँ पर क्या हुआ, किसी ने किसी पर कोई प्रभाव नहीं डाला, कोई प्रभाव नहीं डाला, ठीक है। दोनों ने पूर्ण रूप से अपने आप को, यहाँ पर दोनों ने पूर्ण रूप से अपने आप को प्रभावी नहीं करा, ठीक है, दोनों ने पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से क्या किया, अपने को प्रभावी नहीं करा, ठीक है, प्रभावी नहीं करा, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, अपूर्ण कहा जाता है, क्योंकि दोनों ने अपने आप को दिखाया ही नहीं पूरे तरीके से, इसीलिए इसको अपूर्ण प्रभाविता कहते हैं, ठीक है। चलो, हम्म, समझ गए इसको हम, ठीक है ना। चलो अब क्या है भाई इसके आगे, हम्म, मेंडलवाद के विचलन, ठीक। तो भाई मेंडलवाद के प्रतिपादन के बाद जब अन्य वैज्ञानिकों ने क्षेत्र में कार्य किया तो कई नियम मेंडलवाद के विचलन के नाम से जाना गया कि भाई जिससे वो एग्री नहीं हुए, यहाँ पर उनकी बात हो रही है जो मेंडल जी ने दिया, दूसरे वैज्ञानिक उसके साथ सेटिस्फाई नहीं हुए कि भाई हम नहीं मानते कि आपने जो बोला है वो सही बोला है, ठीक है, तो इसलिए उसको मेंडलवाद कहा गया, हम्म, मेंडलवाद के विचलन, ठीक है। चलो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पर जब हमने अपूर्ण प्रभाविता की बात करी है ना, तो चलो इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। अब ये जो प्रयोग था, ये प्रयोग यहाँ पर मटर में नहीं हुआ था, यहाँ पर ये प्रयोग मटर में नहीं हुआ था। आप इन फूलों को देख के समझ सकते हो मैं कौन से फूलों की बात कर रही हूँ, कौन से फूल में ये हुआ होगा, अंदाजा लगा सकते हो? बताओ, कोई बच्चा बताएगा कि कहाँ हुआ होगा ये? बताओ, कौन बता सकता है? फटाफट बताओ, किसको मालूम है? बातें ही करोगे, बतिया लो बस, हाँ पढ़ लो मेरे बच्चों, पढ़ लो। तो यहाँ पर भाई श्वान पुष्प, श्वान नाम का एक पुष्प था जिसमें किया गया था, ठीक है, क्या था? श्वान पुष्प, ठीक है, में किया गया था, श्वान पुष्प में किया गया था। ये जो श्वान पुष्प है इसको हम स्नैपड्रैगन भी कहते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? स्नैपड्रैगन, हाँ स्नैप ड्रैगन, ठीक है। और इसको फोर ओ क्लॉक का प्लांट भी कहते हैं, हम्म क्या बोलते हैं इसको? Four o'clock, four o'clock, ठीक है, फोर ओ क्लॉक। और इसको डॉग फ्लावर भी कहते हैं, डॉग फ्लावर। इसको मेराबिलस जलापा भी कहते हैं, मेराबिलस, मेराबिलिस जलापा, ठीक है। अब इसकी अगर मैं वैज्ञानिक नाम यानी साइंटिफिक नेम की इसकी बात करती हूँ तो क्या है? एंटीराइजन। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? एंटीराइजन, ठीक है, इसका वैज्ञानिक नाम है एंटीराइजन, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर भाई टेस्ट, यहां पर जब क्रॉस कराया गया, जब यहां पर, जब यहां पर क्या किया, क्रॉस कराया, ठीक है, तो जो मोस्टली फ्लावर थे, जो मोस्टली फ्लावर थे वो कैसे थे? सफेद और लाल थे, सफेद थे, ठीक है, और लाल थे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ भाई, जब इनका रिजल्ट आया, इन दोनों का जब क्रॉस कराया, इनका जो रिजल्ट आया, जब इनका रिजल्ट आया तो अलग ही रंग की संतति यहाँ पर उत्पन्न हुई। मतलब ना सफेद थी ना लाल थी, कुछ अलग ही रंग पैदा हो गया। कौन सा रंग पैदा हुआ अलग? हाँ, अलग रंग आया, सब लोग शॉक्ड हो गए, ये क्या हो गया? तो वो अलग रंग कौन सा था? गुलाबी रंग था। ठीक है, कौन सा था? गुलाबी रंग था जो अलग रंग आया। चलो ठीक है, ये मान लिया हमने। हम्म चलो थोड़ा सा देख लेते हैं इसको करके। हम्म ओके, चलो देखते हैं। फिर हम जनक क्या लेंगे? लाल और सफेद पुष्प लेंगे हम जनक। अगर हम जनक की बात करते हैं यानी कि पेरेंट की, तो पेरेंट क्या है हमारे पास? चलो पहले लाल कलर उठाते हैं, यहाँ सफेद लिख देते हैं पहले, वरना चेंज करना पड़ेगा, है ना। सफेद पुष्प, ठीक है, ये लो, ये हो गया सफेद पुष्प। ठीक है, दूसरा क्या है? लाल, लाल पुष्प, ये लो, ये क्या हो गया? लाल पुष्प। ठीक, अब लाल क्या था? मेंडल जी के हिसाब से लाल क्या था? प्रभावी था, है ना। उन्होंने कहा था लाल क्या है? प्रभावी है। ठीक है, और ये क्या है? अप्रभावी है। ठीक है, मेंडल जी के हिसाब से। तो इसका मतलब ये क्या हुआ? कैपिटल आर कैपिटल आर, और ये क्या हुआ? क्या हुआ ये? कैपिटल आर कैपिटल आर। ठीक, और ये क्या हुआ अपना? स्मॉल आर स्मॉल आर. ठीक है, अब क्या हुआ? अब यहाँ पर क्या वियोजन का नियम लगाएंगे यहाँ पर। ठीक है, वियोजन का नियम लगाते हैं, लगाएंगे। ठीक है, यहाँ पर अब यहाँ युग्मक बनाते हैं। ठीक है, इस नियम के बाद जब युग्मक बनाएंगे तो भाई दोनों एक से हैं, समयुग्मजी हैं दोनों, ये भी और वो भी, तो हम एक एक लेंगे यहाँ से, है ना। पहले तो चलो डिवाइड कर देते हैं। तो इसको डिवाइड किया तो क्या मिला इनको? Capital small R small R मिल गया है। इसको किया तो क्या मिल गया हमको? कैपिटल आर कैपिटल आर मिल गया है, है ना। इस तरीके से मिल गया है। चलो इनका क्रॉस करा देते हैं, एफ वन पीढ़ी का मतलब संकरण कराते हैं और एफ वन पीढ़ी लेकर आते हैं। हम्म तो पहली भाई हमने इसकी क्रॉस किससे कराई है? इससे कराई है। ठीक है, दूसरी कि दूसरी इसकी क्रॉस किससे कराई है? इसकी क्रॉस इससे कराई है। ठीक है, क्या मिल गया हमको? देखो कैपिटल आर तो दोनों में ही था, इसमें भी आ गया और इसमें भी आ गया, है ना। पहले वाले के साथ किया तो स्मॉल आर आया, क्या आ गया इसके साथ? स्मॉल आर, इसके साथ भी स्मॉल आर आएगा क्योंकि उधर तो दोनों स्मॉल स्मॉल है। ठीक, चलो अब दूसरे आर की बारी आती है।
इसकी इसके साथ कराई, फिर इसकी इसके साथ कराई। देखो अलग अलग कलर से इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना कहीं पे भी, ठीक है। इसके पास भी सेम चीज आ जाएगी कि भाई कैपिटल आर तो है ही, ठीक है, और स्मॉल आर भी है, ये लो जी दोनों में आ गया, ठीक है। कैपिटल आर स्मॉल आर देखो चारों में है, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो हमारे पास एफ वन पीढ़ी आई, यहाँ पर जो एफ वन पीढ़ी आई हमारे पास, हम एफ वन पीढ़ी की बात करते हैं, वो क्या थे यहाँ पर, सारे के सारे क्या थे, गुलाबी, सारे के सारे गुलाबी पुष्प थे, सारे के सारे, ठीक है। ये जितने चारों हैं ये क्या थे, गुलाबी पुष्प थे, ठीक है। क्लियर इतनी बात सबको? यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर ये हुआ है ना, हाँ मुझे लगता नहीं है कि कोई दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर क्या हुआ, अगर मैं यहाँ की बात करती हूँ, हम्म, यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ कि भाई प्रभाविता के नियम के हिसाब से, है ना, प्रभाविता नियम के अनुसार अगर मैं बात करती हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर क्या था, जो आर था वो प्रथम पीढ़ी में क्या था, आर प्रथम पीढ़ी में प्रभावी था, है ना, प्रभावी, ठीक है। खुद को क्या करेगा उसने, खुद को वहां पे दिखाया, वो प्रभावी था वहां पर पहले उसमें, ठीक है, ठीक है जी। फिर क्या हुआ, पर यहाँ पर, ठीक है, पहली प्रथम पीढ़ी में प्रभावी था, है ना, मतलब खुद को क्या किया उसने, प्रभावी दिखाया, खुद को प्रभावी दिखाया। देखो एक एक चीज इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। प्रथम पीढ़ी में उसने क्या किया, खुद को प्रभावी दिखाया, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पर, है ना, कि यहाँ बोला गया था कि क्या कहते हैं कि पहली जो आ, क्या बोलते हैं <laughs> यहाँ पे बोला गया कि उनके हिसाब से कि वो प्रभावी है तो मतलब यही आना चाहिए रिजल्ट, जो प्रभावी होगा उसी का रिजल्ट आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ इसका उल्टा हो गया, यहाँ पर इसका उल्टा हुआ, या लिख सकते हैं कि यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ कि जो प्रथम पीढ़ी में पुष्प बना था, यहाँ क्या हुआ, जबकि जो एफ वन पीढ़ी थी, प्रथम पीढ़ी थी, ठीक है, वहां क्या हुआ, अलग ही रिजल्ट आ गया, अलग ही रिजल्ट आ गया। क्या रिजल्ट आया भाई, यहाँ तो सारे के सारे क्या थे, सारे के सारे गुलाबी पुष्प, ठीक है, गुलाबी पुष्प बन गए। यहाँ सारे के सारे गुलाबी पुष्प बन गए। मतलब कि यहाँ पर क्या हुआ, हम यहाँ कह सकते हैं कि दोनों ने अपने प्रभाव को अपूर्ण रूप से दिखाया। मतलब कि यहाँ पर क्या हुआ, जो दोनों जनक थे, है ना, जो दोनों जनक थे, उन्होंने क्या किया, अपने आप को, अपने आप को अपूर्ण रूप से दिखाया, अपूर्ण रूप से दिखाया, ठीक है। इसी वजह से इसको क्या बोला जाता है, क्या बोला जाता है, अपूर्ण, क्या बोलेंगे इसीलिए इसको अपूर्ण प्रभाविता बोला गया इसको, इसीलिए इसको क्या बोला गया, अपूर्ण प्रभाविता, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोला गया, अपूर्ण प्रभाविता बोला गया, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर। अब इसके रेशियो की बात करते हैं। चलो अगर हम इसके रेशियो या अनुपात की बात करते हैं तो क्या आएगा यहाँ पर, हम्म, तो मेंडल जी के अकॉर्डिंग तो तीन अनुपात एक का रेशियो था। मेंडल जी की बात करते हैं तो तीन अनुपात एक का रेशियो था यहाँ पे, उनके हिसाब से तो ऐसा ही होना चाहिए था, है ना, ऐसा ही होना चाहिए था कि भैया तीन क्या थे, लंबे थे और एक बौना था। तीन क्या थे, लंबे थे और एक क्या था, बौना था। उनके हिसाब से तो यही हुआ, ठीक है ना, यही हुआ उनके हिसाब से। हम्म, लेकिन जब फिनोटाइप यहाँ पर बात हुई तो यहाँ तो भाई यहाँ पर जो फिनोटाइप था वो अलग आ गया। फिनोटाइप क्या हो गया, अलग हो गया बिल्कुल ही, है ना। फिनोटाइप क्या हो गया, अलग हो गया। कब, जब F1 करवाया गया, F1 में स्वयं परागण हुआ, F1 का स्वयं परागण हुआ, F1 का स्वयं परागण हुआ तो क्या हुआ, हम्म, जब F1 का स्वयं परागण हुआ तो जो फिनोटाइप था वो बिल्कुल अलग आ गया इनके यहाँ पर तो, ठीक है। यहाँ पर जो जीनोटाइप हुआ वो मैच हुआ one is to two is to one. Genotype की अगर हम, ये तो फिनोटाइप था, अगर मैं जीनोटाइप की बात करूं तो जीनोटाइप क्या आया हमारा, one is to two is to one आ गया, ठीक है। लेकिन फिनोटाइप क्या था यहाँ पे, फिनोटाइप बिल्कुल ही अलग था यहाँ पे। क्लियर इतना? हम्म, ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। चलो फिर ठीक है, चलो फिर फटाफट से एक इसको भी करके देख लेते हैं। हम्म, क्या देखेंगे भाई, जनक हमारे पास क्या है यहाँ पर, कैपिटल आर स्मॉल आर, है ना। स्वयं परागण कराएंगे हम इसका, यहाँ हम यही तो बात कर रहे हैं, स्वयं परागण कराया गया तो चलो कराते हैं। तो जनक हमारे पास क्या मिले हमको, अगर हम जनक की बात करते हैं, ठीक है, तो जनक हमारे पास कौन है, कैपिटल आर स्मॉल आर, Capital R capital R small R small R, ये है। हम्म चलो अब ये क्या है भाई, ये तो विषम युग्मजी है क्योंकि दोनों अलग अलग है, एक कैपिटल है एक स्मॉल है, है ना। तो यहाँ क्या करेंगे हम, चलो जी बना लेते हैं इसको भी। चलिए ये बन जाएगा, यहाँ पे जब हम युग्मक अलग अलग करेंगे तो ठीक है, तो क्या बना हमारे पास, यहाँ कैपिटल आर आ गया, कैपिटल आर आ गया, ठीक है, स्मॉल आर आ गया, स्मॉल आर आ गया। अब जब इन दोनों का हम क्रॉस करवाएंगे, ठीक है, तो जब क्रॉस कराया तो इसका कराया पहले हमने इसके साथ, इसका कराया हमने इसके साथ, ठीक है। अलग अलग रंग से इसलिए दिखा रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो बिल्कुल। हम्म, हम्म, दूसरा ये जो स्मॉल आर है, स्मॉल आर के इसके साथ और इस स्मॉल आर का इसके साथ। चलो देखते हैं क्या बनता है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बना भैया, कैपिटल आर था, इसका कैपिटल आर के साथ आया, इस कैपिटल आर का किसके साथ आया, फिर स्मॉल आर के साथ आया, यानी कि यहाँ व्हाइट कलर आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। फिर यहाँ स्मॉल आर था, कैपिटल आर आ गया हमारे पास, ठीक है, स्मॉल आर और कैपिटल आर, और यहाँ क्या था, स्मॉल और स्मॉल दोनों इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बन गया भाई, क्या बना यहाँ पर, हाँ यहाँ पर हमारे पास बना कि पहला वाला तो लाल बना क्योंकि दोनों कैपिटल थे, पहला वाला क्या बन गया, लाल बन गया। दूसरे वाले की बात करें, ये गुलाबी बना क्योंकि ये तो अलग था। इसकी बात करें, ये भी गुलाबी बना, है ना। इसकी बात करें, ये सफेद बना, क्या बना ये, हम्म, सफेद बना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पर क्या हुआ भाई, यहाँ पर ये दोनों के दोनों जो थे वो जनक से अलग बने थे, जो जनक था उससे अलग बने थे ये दोनों के दोनों, ठीक है। दोनों के दोनों क्या बने, जनक से अलग बने, इसलिए हमको यहाँ one is to two is to one का रेशियो मिला, ठीक है। इसलिए क्या मिला, one is to two is to one का रेशियो मिला, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। चलो फिर हमने क्या बोला कि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर फिनोटाइप मैच नहीं हुआ। हमने क्या बात करी, यहाँ पर जो फिनोटाइप था वो मैच नहीं हुआ, है ना, फिनोटाइप मैच नहीं हुआ, ठीक है, अब फिनोटाइप क्या होता है भैया? जो फिजिकल स्ट्रक्चर होता है, हम्म, जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ फिनोटाइप हमारा नया क्या बना, one is to two is to one, ठीक है। और जो मेंडल जी ने दिया था ये क्या हमारा न्यू है, और जो ओल्ड था जो मेंडल जी ने दिया था वो था थ्री इज टू वन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो दोनों जनक थे उन्होंने पूर्ण रूप से एक क्या किया, यहाँ जो दोनों जनक थे पूर्ण रूप से प्रभावित नहीं थे यहाँ पे, ठीक है, वो पूर्ण रूप से यहाँ पे प्रभावित नहीं थे, इसलिए यहाँ पर नया रंग बन गया था। कौन सा था भाई? गुलाबी रंग था। क्लियर इतनी बात है ना? चलो ठीक है, समझ लेते हैं इसको। तो मेंडल के नियम अनुसार एक जोड़ी युग्म विकल्प दूसरे पर प्रभावी होते हैं, मेंडल जी ने कहा था। किंतु कुछ पादपों में देखा गया कि प्रथम पीढ़ी में दोनों विकल्पों के गुणों के अतिरिक्त तीसरा गुण, तीसरा गुण हमने क्या बोला, जो गुलाबी रंग आया था, है ना, प्रकट हुआ, जिसे अपूर्ण प्रभाविता कहा गया, ठीक है, क्योंकि दोनों ने अपने आप को नहीं किया शो, इसीलिए। जैसे स्वान पुष्प की अभी हमने बात करी थी, जिसको स्नैपड्रैगन कहते हैं, एंटीराइनम कहते हैं, तो इसमें सफेद और लाल रंग का जो पुष्प था वो पाए जाते हैं। लेकिन जब यहाँ पे संकरण कराया, इन दोनों के बीच में क्रॉस कराया, तो क्या हुआ, जो प्रथम पीढ़ी थी उसमें गुलाबी रंग के पुष्प प्राप्त हो गए, बिल्कुल अलग ही मिल गया, उनकी सोच से परे मिल गए, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, जो प्रथम पीढ़ी थी ना, उसका जब स्वयं परागण कराया गया, ठीक है, यानी कि जो एफ वन पीढ़ी थी इसका क्या किया हमने, स्वयं परागण किया, स्वयं, स्वयं परागण किया, ठीक है। तो क्या हुआ, स्वयं, तो जो द्वितीय पीढ़ी आई, इससे जो एफ टू पीढ़ी आई है ना, इसकी वजह से जो एफ टू पीढ़ी आई इसमें लाल, गुलाबी, सफेद, यहाँ क्या मिला हमको, लाल भी मिला, गुलाबी भी मिला और सफेद भी मिला, तीनों रंग के मिले। रेशियो क्या आया, one is to two is to one का रेशियो आया यहाँ पर, ठीक है। ऐसा लाल पुष्प के गुण का पूर्ण रूप से प्रभावी ना होने के कारण हुआ, जिसे अपूर्ण प्रभाविता कहा गया। क्लियर इतनी बात है ना? चलो आगे बढ़े। हम्म ठीक है, सह प्रभाविता की अगर हम बात करते हैं तो सह प्रभाविता को हमने क्या बोला, कोडोमिनेंस बोला, ठीक है। क्या बोला हमने, कोडोमिनेंस बोला। तो कभी-कभी प्रभावी व अप्रभावी दोनों कारक, जिनको हम क्या बोलते हैं, अलील बोलते हैं, स्वतंत्र रूप से अपनी अभिव्यक्ति को प्रदर्शित करते हैं, अपने आप को शो करते हैं, ठीक है, जिसे सह प्रभाविता कहा जाता है, यानी कि साथ में काम करना। सह का मतलब क्या हुआ, सह का मतलब हुआ साथ, ठीक है ना। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए हम क्या लेंगे, मनुष्य का रुधिर वर्ग, जिसका एग्जाम्पल है ए बी, ठीक है, जो ए बी ब्लड ग्रुप होता है, यहाँ पर इसकी बात हो रही है। हम्म? फिर मनुष्य में चार रुधिर वर्ग पाए जाते हैं, A B, A B, A B, O. इन रुधिर वर्गों की वंशागति एक ही स्थान पर क्या होती है, स्थित होती है।
क्या होती है? स्थित होती है, ठीक है। एक ही जीन के तीन विकल्पों आई ए, आई बी और आई ओ के कारण होती है, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पर विकल्प आई ए, आई बी और आई ओ के साथ आने पर रुधिर ए वर्ग प्रकट होता है, ठीक है। जब आई बी और आई ओ होता है तो क्या होता है? बी प्रकट होता है, और जब आई ओ आई ओ होता है तो यहाँ पर ओ प्रकट होता है, समझ रहे हो? हम्म, जबकि आई ए आई बी एक साथ आएंगे तो ए बी प्रकट होगा। अंतः रुधिर वर्ग ए बी में आए दोनों कारक आने वाले अपनी अभिव्यक्ति प्रकट करते हैं। यहाँ पर क्या है, अगर मैंने आई ए और आई बी की बात करी है, हम्म, और आई ओ, यहाँ तीन चीजों की बात हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर जब आई ए और आई बी और आई ओ के साथ आने पर क्या होता है, आई नहीं, यहाँ पर जब विकल्प आई ए और आई ओ के साथ आने पर क्या होता है, ए प्रकट होता है, ठीक है। आई बी और आई ओ के आने पर बी होता है, क्योंकि बी क्या है, प्रभावित है, उधर ए प्रभावित था, ठीक है। यहाँ तो सारे दोनों ही ओ हैं तो यहाँ पर ओ हो गया है। लेकिन जब आई ए और आई बी होते हैं तो यहाँ दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, मतलब दोनों अपने आप को शो करते हैं। चलो समझ लेते हैं इसको। तो सह प्रभाविता को हमने क्या बोला कि सह मतलब साथ, ठीक है। तो यहाँ प्रभावी और अप्रभावी जनक दोनों खुद को दिखाते हैं। इसमें क्या होता है, जो दोनों जनक होते हैं, दोनों जनक, ठीक है, प्रभावी और दूसरा अप्रभावी, ठीक है, अप्रभावी, ठीक है। ये दोनों के दोनों जनक क्या करते हैं, प्रभावी और अप्रभावी, ये दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं, खुद को खुद को दर्शाते हैं, दिखाते हैं खुद को, ठीक है। अब जैसे कि हम क्या लेते हैं, हमारा जो आ, हम मनुष्य की जब बात कर रहे हैं, हम जब मनुष्य की बात कर रहे हैं तो मनुष्य में क्या है हमारे पास भाई, हम्म, रुधिर, ठीक है। तो रुधिर में, रुधिर जो है यानी कि रक्त समूह क्या है हमारे पास, ए बी और ओ, ए बी और ओ, ठीक है। चलो जी ठीक है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ए बी ब्लड ग्रुप कैसे बनता है। यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो ए बी जो ब्लड ग्रुप है वो कैसे बनता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दोनों अलील खुद को दिखाते हैं इसलिए बनता है। यहाँ पर जो दोनों अलील हैं खुद को दिखाते हैं या दर्शाते हैं, ठीक है, इसीलिए दोनों के दोनों यहाँ पर हो रहा है। क्या आई ए आई बी, ये भी खुद को दिखाएगा, ये भी खुद को दिखाएगा। अगर यहाँ पे आई ए आई जीरो होता तो यानी कि ब्लड ग्रुप ए होता, आई ए आई बी आई जीरो होता, यानी कि ब्लड ग्रुप बी पॉजिटिव होता, मतलब बी होता, <laughs> पॉजिटिव नहीं, ठीक है ना। हाँ, तो रक्त, जो चार रक्त समूह हमारे पास है, तो मुझे बताओ कि इन चारों में से चार रक्त समूह है हमारे पास, ठीक है, चार रक्त समूह कौन से हैं? ए, बी, ओ और ए बी। इनमें से सहप्रभाविता कौन दिखाता है बताओ? इनमें से सहप्रभाविता कौन दिखा रहा है? फटाफट जवाब दो, कौन बताएगा? जल्दी जल्दी जल्दी, कौन बताएगा? अरे भाई बहुत ही सिंपल सा जवाब है, इसमें से सहप्रभाविता ये दिखाएगा, सहप्रभाविता, ठीक है, क्योंकि ये दोनों साथ में मिलके काम कर रहे हैं, ये दोनों साथ में मिलके काम कर रहे हैं, इसलिए ये सहप्रभाविता दिखाएगा। इतनी बात सबको क्लियर? सबको क्लियर इतनी बात है ना? चलो आगे बढ़ जाते हैं। हम्म, अब यहाँ पर क्या करते हैं भाई, हम यहाँ पर देखेंगे कि कैसे ब्लड ग्रुप क्या होता है, सहप्रभाविता को दिखाता है। हम्म, यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो ब्लड ग्रुप होता है वो सहप्रभाविता को कैसे दिखाता है, ठीक है, ये बात करेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है भाई, जो मनुष्य होता है, ठीक है, अगर हम मनुष्य की बात कर रहे हैं तो ब्लड ग्रुप में जीन होता है। जब हम मनुष्य की बात करते हैं तो हमने क्या बोला, मनुष्य में क्या है, ब्लड ग्रुप है, है ना। इन ब्लड ग्रुप में क्या है, इसमें जीन है, और जो इसका जीन है वो आई जीन होता है, आई जीन होता है, ठीक है। ये आई जीन क्या काम करता है, ये आई जीन क्या करता है, शर्करा का निर्माण करता है। क्या करता है ये भाई, शर्करा का निर्माण करता है, ठीक है। होता कहाँ है ये, अगर इसकी बात करते हैं तो ये कहाँ होता है, आरबीसी के ऊपर होता है। हम्म, आरबीसी के ऊपर होता है, ठीक है। चलो ये भी समझ गए हैं। अब ये कभी अकेले नहीं होता है, हमने बात करी अगर जीन है, अलील है, तो ये कभी अकेले नहीं होते हैं, हमने ये भी बात करी थी। हमने क्या बोला कि ये कभी भी, कभी भी क्या है, अकेले नहीं होते हैं, अकेले नहीं होते हैं। किसमें होते हैं ये, जोड़ों में होते हैं, पेयर में, मतलब क्या बोला हमने, पेयर में, ठीक है, पेयर में होते हैं ये, ठीक। अब जब यहाँ अलील्स की बात हो रही है तो यहाँ पे हमने क्या बोला, तीन टाइप के अलील हैं यहाँ पर। कौन सा कलर उठाए, चलो व्हाइट लेते हैं। यहाँ पर क्या है, जो अलील हैं, जो अलील्स हैं वो कैसे हैं, तीन टाइप्स के हैं, तीन टाइप्स के हैं अलील, ठीक है। कौन से हैं भाई, आई ए, आई बी और आई ज़ीरो। ज़ीरो का मतलब कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है, आई ए, आई बी और आई ज़ीरो। अब हमको पता है कि भाई आरबीसी के ऊपर क्या होता है, आरबीसी में शर्करा का निर्माण होता है, ठीक है, शर्करा का निर्माण होता है। क्या भैया? प्रोटीन, ठीक है, और शुगर बोल सकते हैं हम, ठीक है। पर शर्करा का निर्माण हो रहा है, लेकिन भाई कौन सी शर्करा का निर्माण हो रहा है, ठीक है, कि शर्करा का निर्माण हो रहा है, लेकिन कौन सी शर्करा का निर्माण, अम, कौन सी शर्करा का निर्माण हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बेसिस पे ब्लड ग्रुप होते हैं कि अगर शर्करा का निर्माण हो रहा है, कौन सी है, कौन सी शर्करा, तो इसके बेसिस पे क्या होता है, इसके बेसिस पर या इसके आधार पर ब्लड ग्रुप होते हैं, ब्लड ग्रुप का पता चलता है, ठीक है, ब्लड ग्रुप का पता चलता है, ठीक। सह प्रभाविता हमने क्या बोला था, सह मतलब साथ में, साथ में जो प्रभावित हो रहे हैं एक दूसरे को बिना अफेक्ट करे, दोनों अपने अपने गुण दर्शा रहे हैं, यहाँ पर हमने ये बातचीत करी थी। हम्म, तो हमने कहा था कि चलो ठीक है देखते हैं अपने ब्लड ग्रुप के बारे में। हम जब मनुष्य की बात कर रहे थे तो मैंने क्या कहा था भाई कि सह प्रभाविता है मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि साथ में प्रभावित करना, है ना, साथ में मतलब साथ में अपने अपने गुण दिखाना, दोनों अपने गुण दिखाएंगे लेकिन साथ में, अलग अलग नहीं, एक साथ दिखाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे भाई कि जो ब्लड ग्रुप की यहाँ पे हम बात करेंगे, ठीक है, ब्लड ग्रुप के बारे में हम बात करेंगे, किसमें, मनुष्य के, ठीक है, मनुष्य के ब्लड ग्रुप के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अब भाई मनुष्य का जो ब्लड ग्रुप होता है उसमें क्या होता है, उसमें एक जीन होता है, इसमें क्या होता है, एक जीन होता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, आई जीन बोलते हैं, आई जीन, ठीक है, हमने इसको आई जीन बोला, ठीक है, चलो ठीक है। अब हमने क्या कहा था, यहाँ क्या होता है, शर्करा का निर्माण होता है, हुँ? कि भाई शर्करा का क्या हो रहा है, निर्माण हो रहा है, ठीक है भाई, यहाँ शर्करा का निर्माण होता है। हुँ? फिर क्या होता है कि ये कहाँ होता है, अगर इसकी बात करें हम तो भाई ये आरबीसी के ऊपर, ये जितना भी काम धाम होता है सब आरबीसी के ऊपर होता है, ठीक, ओके चलो। फिर ये हमने बोला था कि ये कभी भी अकेले नहीं होते हैं, ये कभी भी अकेले नहीं होते हैं। हुँ? क्या होता है, कभी भी, कभी भी अकेले नहीं होते हैं। ये किसमें होते हैं? ये होते हैं जोड़ों में, ठीक है, जोड़ों में होते हैं, ये पेयर्स में होते हैं, ठीक है, जोड़ों में होते हैं ये, ठीक है। चलो जी, इसको भी हम समझ गए हैं। अब फिर हमने क्या बोला कि, क्या बोला हमने यहाँ पे, अभी तक हमने कुछ बोला ही नहीं है कि, है ना, कुछ बोला ही नहीं। अब बोलेंगे ना कि यहाँ जो अलील होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। यहाँ जो अलील होते हैं, ठीक है, यहाँ जो अलील होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से थ्री टाइप है हमारे पास? आई ए, ठीक है, आई बी और क्या होता है आई जीरो। इसका मतलब यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ठीक है। इस तरीके से होता है आई ए, आई बी और आई जीरो, तीन होते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलो अब हमको पता है कि भैया आरबीसी के ऊपर क्या हो रहा है, शर्करा का निर्माण हो रहा है। हमको क्या पता है कि ये आरबीसी है, इसके ऊपर क्या हो रहा है, शर्करा का निर्माण हो रहा है, यानी कि शर्करा मतलब शुगर, ठीक है, इसका निर्माण हो रहा है मान लेते हैं। लेकिन भाई कौन सी शर्करा का निर्माण हो रहा है यहाँ पर? हाँ, कौन सी शर्करा का निर्माण हो रहा है यहाँ पर? हाँ, और इसके बेसिस पे हम ये पता लगाते हैं कि भाई ब्लड ग्रुप कौन सा है। इसी बेसिस पे हम क्या पता लगाते हैं कि ब्लड ग्रुप कौन सा है, कि कौन सी शर्करा मौजूद है उस टाइम पे जिसका निर्माण हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या है कि ये वाला ब्लड ग्रुप होगा, यहाँ पे ये बात होगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर अगर मैं कहूँ कि भाई ब्लड ग्रुप क्या है हमारा, हम्म, अगर हम ब्लड ग्रुप की बात करते हैं, ठीक है, ब्लड की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है हमारे पास, आरबीसी होता है, है ना, आरबीसी होता है हमारे पास, ठीक है। और हमने क्या बोला, हमारे पास क्या है, आई जीन है। हमने क्या कहा, हमारे पास क्या है, आई जीन है, ठीक है, आई जीन है हमारे पास। कौन से, आई ए, आई बी और आई जीरो, तीन तरीके के जीन हैं। कौन से हैं, आई ए, आई बी और आई, ये तीन तरीके के हैं। अब अगर मैं किसकी बात करती हूँ, आई ए की बात करती हूँ सबसे पहले, ठीक, तो यहाँ आई ए की बात करती हूँ तो यहाँ क्या है, अगर मैं आरबीसी के ऊपर देखती हूँ कि आरबीसी, हमने क्या कहा कि आरबीसी के ऊपर होता है ये सब कुछ, है ना, कि आरबीसी के ऊपर हो रहा है ना ये सब कुछ, तो यहाँ हमने क्या बोला कि यहाँ क्या है, आरबीसी के ऊपर ए शर्करा है, ठीक है, कौन सा है, ए शर्करा है यहाँ पर, ए शर्करा है यहाँ पर, ठीक है। तो जब यहाँ पर ए शर्करा है, दूसरा कुछ है ही नहीं, तो इसका मतलब यहाँ पर ए ब्लड ग्रुप होगा। क्या होगा, ए ब्लड ग्रुप, बनेगा यहाँ पर, ठीक है। चलो ठीक है, मानते हैं इस चीज को। अब हमने क्या बोला, दूसरा हमारे पास क्या है, बी है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं आरबीसी के ऊपर बोलती हूँ कि ये कहाँ है, आरबीसी के ऊपर है ये भी, क्योंकि सब कुछ तो आरबीसी के ऊपर हो रहा है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, बी शर्करा है, तो यहाँ पे क्या बनेगा आपका, बी ब्लड ग्रुप बनेगा, ठीक। अब जब यहाँ पर बात कर रहे हैं लास्ट की, तो यहाँ तो कुछ भी नहीं है ना, जीरो है यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर क्या बोलेंगे भाई, यहाँ पर कोई भी शर्करा नहीं है, शर्करा नहीं है, ठीक है। जब कोई भी शर्करा नहीं है इसका मतलब यहाँ जीरो है, है ना। यहाँ हम जीरो लिखेंगे कि जीरो है ना, कि यहाँ पर क्या है, कोई भी शर्करा नहीं है। तो हमने क्या बोला, यहाँ क्या बनेगा, जी ओ ब्लड ग्रुप बनेगा, क्योंकि जीरो तो लिखेंगे नहीं हम इसको, है ना। पर हमने यहाँ जीन की बात नहीं करी ना, हम्म, पर हमने जीन की बात नहीं करी, पर जीन कभी अकेले नहीं होते, हमने ये बात भी करी है, ठीक, कि जीन कभी अकेले नहीं होते हैं। क्या होता है भाई, हाँ, युग्म में आते हैं, यानी कि क्या होते हैं, युग्म में आते हैं, हम्म, तो युग्म में आते हैं यानी कि अलील हो गए। चलो फिर क्या काम करते हैं, ब्लड ग्रुप बनाते हैं फिर हम इन जीन की मदद से, है ना, क्योंकि अकेले तो होते नहीं है, तो हम इनको पेयर्स में लेके आते हैं और ब्लड ग्रुप बनाने का काम करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास ये लो भैया आरबीसी आ गया, ये रहा हमारा आरबीसी। हम्म, अब इसके ऊपर क्या है, आरबीसी के ऊपर, हम्म, इसके ऊपर क्या है, आरबीसी के ऊपर क्या है, आई ए, ठीक है, कौन सा है, आई ए, आई ए जीन है इसके ऊपर, क्योंकि हमने कहा कि ये भैया पेयर में आते हैं, अलग अलग नहीं होते हैं। हम्म, तो आई ए आई ए इसके ऊपर, ठीक है, आई ए आई ए क्या है, जीन, ठीक है। जब ये है इसके ऊपर तो हमने क्या कहा कि हम्म, क्या हो गया भाई, लगता है ये पेन रिटायरमेंट पे आ गया है। हम्म, तो हमने क्या बोला, यहाँ आई ए आई ए जीन है इसके ऊपर, ठीक। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि आरबीसी के ऊपर क्या बन रही है, ए शर्करा बन रही है, ठीक है, क्या बन रही है, ए शर्करा बन रही है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, हम्म, अरे इसका मतलब क्या हुआ, तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पर हमारा ब्लड ग्रुप ए आएगा, ठीक है, ब्लड ग्रुप ए आ गया हमारा, यहाँ पर ब्लड ग्रुप ए यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, आरबीसी के ऊपर दोनों क्या है, ए जीन है, ठीक है, ए है ये, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, ठीक है। तो इस पे क्या है कि भैया ए है इसके ऊपर, यानी कि यहाँ पर ए टाइप की शुगर बन रही है, ठीक है। यहाँ पर तो हमारे पास ब्लड ग्रुप क्या आ गया, ए आ गया। चलो सेकंड लेते हैं, फिर से हमारे पास एक और आरबीसी आ गई, ठीक है, फिर से हमारे पास एक और आरबीसी आ गई है। अब इस आरबीसी के ऊपर क्या है भाई, इस आरबीसी के ऊपर क्या है हमारे पास, हम्म, इसके ऊपर क्या है हमारे पास? आई ए और दूसरे आई के ऊपर कुछ भी नहीं है, ठीक है, दूसरे आई के ऊपर कुछ भी नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर भी ए शर्करा बनेगी, ए शर्करा बनेगी यहाँ पर, ठीक है। क्यों भाई? क्योंकि जो है मेंडल जी के लॉ के अकॉर्डिंग क्या था कि यहाँ पर ए अपने आप को क्या करेगा, दिखाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ तो कुछ है ही नहीं है, यहाँ पर क्या है, कुछ भी नहीं है, यहाँ सिर्फ ए है, तो ए क्या है, प्रभावित है यहाँ पर उनके नियम के हिसाब से, तो यहाँ पर ए शर्करा बनेगी, यानी कि ब्लड ग्रुप क्या हुआ, ए हुआ, ठीक है। ब्लड ग्रुप क्या हुआ यहाँ पर अपने पास, ब्लड ग्रुप ए हुआ यहाँ पर, ठीक। चलो नेक्स्ट लेते हैं। हम्म, फिर से हमारे पास एक और आरबीसी है, फिर से हमारे पास एक और आरबीसी आ गई भाई। यहाँ पर इसके ऊपर क्या है, आरबीसी के ऊपर क्या है हमारे पास, आई बी है ना, I B I B I B. अब यहाँ पर भी दोनों सेम है, जैसे यहाँ दोनों सेम थे, ए ए था, ठीक। इसका मतलब यहाँ पर बी शर्करा बनेगी, बी शर्करा बनेगी यहाँ पर, ठीक है, ठीक है जी, बन गई। जब बी शर्करा बनेगी इसका मतलब ब्लड ग्रुप क्या है, बी है। ब्लड ग्रुप क्या है हमारे पास, बी है। चलो जी अब नेक्स्ट लेते हैं, हम्म, फिर से नेक्स्ट लेंगे तो यानी कि इसी की तरह बिल्कुल चौथे नंबर पे कि भैया एक और आरबीसी आ गई है, इसके ऊपर क्या है, एक पे आई बी है और दूसरा आई खाली है, ठीक है, जैसे यहाँ खाली था। इसका मतलब मेंडल जी के हिसाब से क्या है, हम्म, यहाँ पर बी क्या होगा, प्रभावित होगा, हम्म, यानी कि यहाँ पर बी शर्करा बनेगी, बी शर्करा बनेगी यहाँ पर। इसका मतलब ब्लड ग्रुप क्या हो गया अपने पास, बी हो गया, ठीक। चलो अब नेक्स्ट लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, दोनों हम आई आई लेंगे जिसके ऊपर कुछ भी नहीं है, पांचवें नंबर पे, ठीक है। हमारे पास एक और आरबीसी आ गई है, इस आरबीसी के ऊपर क्या है, दोनों आई खाली है, ठीक है, दोनों आई खाली है, यहाँ पर कोई भी शर्करा नहीं है, ठीक है, कोई भी शर्करा नहीं है, ठीक है, कोई भी शर्करा नहीं है। इसका मतलब यहाँ ब्लड ग्रुप क्या है, इसका मतलब ब्लड ग्रुप यहाँ क्या है, ओ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ ये दोनों क्या है, खाली हैं, कुछ नहीं है यहाँ पर, तो यहाँ ब्लड ग्रुप क्या हो गया, ओ हो गया। इतनी बात कितने बच्चों को समझ पे आ गई, हम्म, बताओ क्लियर है यहाँ तक? मुझे लगता नहीं है यहाँ कोई डाउट होना चाहिए किसी को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। और अरे बाप रे, पेज कम रह गया भाई हमारे पास, चलो हम पेज बढ़ा लेते हैं। हम्म, पेज बढ़ाते हैं हम।
लो पेज बढ़ा लिया हमने यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर एक और आता है हमारे पास, यहाँ पर एक और आ गया, ठीक है। जहां पर क्या है, जहां पर देखो, यानी कि ये हमारा क्या था, पांच नंबर था। सिक्स नंबर पे हमारे पास आता है कि भैया ये आरबीसी है, इस आरबीसी के ऊपर क्या है, इसके ऊपर आई ए आई बी। उफ, यहाँ तो दोनों अलग अलग आ गए हैं ना, यहाँ आई ए आई बी दोनों अलग अलग आ गए, तो क्या समझोगे इससे, बताओ बताओ फटाफट से कमेंट में, क्या समझोगे इससे। अभी तक तो हमने आई ए और आई ए, आई ए और दूसरे पे कुछ नहीं था, आई बी आई बी और दूसरे पे आई बी और आई खाली था। तो हमारे ए ब्लड ग्रुप आए दोनों शुरू में और दोनों में बाद में बी ब्लड ग्रुप आए। उसके बाद क्या था, पांचवें नंबर पे दोनों ही खाली थे, तो वहां पे ओ ब्लड ग्रुप आ गया, ठीक है। जीरो मतलब, तो जीरो को कैसे लिखो, जीरो थोड़ी लिखोगे, तो उसको ओ बोल दिया हमने। अब यहाँ पे आई ए आई बी है, ठीक है। यहाँ क्या होगा, ये दोनों जो है ए और बी, ये दोनों क्या करेंगे, साथ में अपने आप को प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। दोनों ही क्या करेंगे, साथ में अपने आप को, ये अगर मैं इसकी बात करती हूँ तो ये अपने प्रभाव को क्या दिखा रहे हैं, अपने प्रभाव को दिखा रहे थे, लेकिन साथ साथ, लेकिन साथ साथ दिखा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, आई ए आई बी में यहाँ पर क्या है, यहाँ दोनों, दोनों मतलब भाई ए और बी दोनों शर्करा का निर्माण हो रहा है, दोनों शर्करा का निर्माण हो रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ ब्लड ग्रुप क्या बना, ए बी ब्लड ग्रुप बना, क्या बना, ए बी ब्लड ग्रुप बना। इसीलिए हम कहते हैं कि ये जो ए बी ब्लड ग्रुप है ये क्या दिखाता है, ये दर्शाता है, क्या दर्शाता है ये, सह प्रभाविता, सह प्रभाविता का नियम, ठीक है, सह प्रभाविता का नियम को ये दर्शाता है, ठीक है। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर है ना, कोई डाउट नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर चलो समझते हैं ब्लड ग्रुप को, ठीक है, कि हमने क्या बोला कि ये क्या है, ब्लड ग्रुप ए है ये, ठीक है। यहाँ ब्लड ग्रुप बी है, इसको ऐसे समझो, ठीक है। हमारे पास जनक क्या है, अगर हम जनक की बात करते हैं, ठीक है, जनक यानी कि पेरेंट, जनक है हमारे पास, तो एक के पास क्या है, आई ए आई जीरो, कि भाई ब्लड ग्रुप जो है कैसे डिसाइड होंगे, यहाँ जब वही सीख रहे हैं तो यहाँ पे सीखो। एक पे है आई ए आई जीरो, एक के पास, एक जनक के पास, दूसरे के पास क्या है, आई बी आई जीरो, ठीक है। चलो इनका क्या कराया हमने, लो इनके युग्मक अलग किए, यानी कि आई ए आई जीरो, ये युग्मक हो गए इनके। इसका कराया क्या मिला? आई बी आई जीरो, ठीक है। चलो अब इनका क्या कराएंगे हम? संकरण कराएंगे। इनका क्या कराया हमने? संकरण कराया। चलो भाई इनका संकरण करा देते हैं, आ जाओ। चलो इसका किसके साथ कराया हमने? पहले इसके साथ कराया, फिर इसका किसके साथ कराया हमने? इसके साथ कराया, ठीक है। क्या मिला हमको पहले में? आई ए मिला, और ये क्या है? आई बी। फिर इसका दूसरे से कराया था तो क्या मिला हमको? आई ए मिला, और उधर क्या है? आई जीरो, ठीक है। फिर आई जीरो का करवाते हैं, इसका इसके साथ हुआ, अरे रुको रुको अभी रुको जरा, रुको जरा, हम्म अब इसका, हाँ सही तो था, इसके साथ कराया और फिर इसी का इसके साथ कराया, क्या मिला हमको? इसका पहले इसके साथ कराया तो हाँ हमने मिला आई, क्या है ये? आई जीरो है ये, ये क्या है? आई बी है ना, ठीक है। अब इसका जब उसके साथ कराया तो आई जीरो आई जीरो, ठीक है, आया समझ में? इन चारों का जब हमने करवाया तो हम्म चलो इसका मतलब जो हमारे पास एफ वन पीढ़ी आई, यहाँ पर जो एफ वन पीढ़ी आई हमारे पास वो क्या थी? है क्या थी वो? मेंडल जी के अकॉर्डिंग क्या आई यहाँ पर? तो यहाँ पर हमारा क्या बना? ब्लड ग्रुप ए बी बना, ठीक है। यहाँ क्या बना? ए बना, यहाँ क्या बना? बी बना, और यहाँ क्या बना? ओ बना, ठीक है। तो मेंडल जी के हिसाब से क्या था यहाँ पे? हम्म मेंडल जी के हिसाब से कि अगर प्रभावी में ए और बी दोनों हैं, ए और बी दोनों हैं तो ब्लड ग्रुप क्या बनेगा? ए बी बनेगा, ठीक है। हम्म तो यहाँ पर क्या है? ए प्रभावी होना चाहिए था, मेंडल जी के हिसाब से यहाँ पर ए प्रभावी होना चाहिए था, लेकिन यहाँ क्या है? यहाँ तो ए और बी दोनों अपने आप को दिखा रहे हैं, दोनों अपने आप को दिखा रहे हैं ए और बी, तो इसका मतलब यहाँ जो ये ए बी है ये क्या करेगा? सह प्रभाविता के नियम को ये क्या करता है? दर्शाता है, ठीक है। क्लियर इतना है ना? चलो तो क्या किया यहाँ पर ए और बी दोनों ने अपने आप को दोनों ने साथ साथ में दिखाया, इसीलिए इसको सह प्रभाविता बोला कि सह मतलब साथ और प्रभाविता मतलब प्रभावित, दिखाना, दर्शाना, तो साथ साथ ये अपने अपने गुणों को दर्शा रहे थे। क्लियर इतना है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। हो, अब हमारे पास आता है वंशागति का क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्रीय सिद्धांत। तो भाई क्रोमोसोम को ही हम गुणसूत्र बोलते हैं, है ना? चाहे गुणसूत्रीय सिद्धांत बोल दो चाहे क्रोमोसोमीय सिद्धांत बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों एक चीज है। तो लक्षणों का वंशागति पर किया गया कार्य 1865 में प्रकाशित हुआ था।
ठीक है, 1865 में क्या हुआ था, प्रकाशित हुआ था। परंतु कई कारणों से 1900 तक ये क्या हुआ, अज्ञात ही रहा, किसी को पता ही नहीं चला। ठीक, किसी को पता ही नहीं चला। चलो ठीक है, हम समझ गए हैं कि भाई ये 1865 में प्रकाशित हुआ है और 1900 तक ये अज्ञात रह गया था, बहुत सारे कारण थे इसके पीछे। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो फिर अगर मैं वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत की बात करती हूँ, ठीक है, तो इसको किससे कंपेयर किया गया था, ये देखो, हम्म, रुको कहाँ गया, हम्म, वंशागति का क्रोमो क्रोमोसोम सिद्धांत, ठीक है, सिद्धांत। चलो ठीक है, वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। चलो ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ था सिद्धांत में, क्या कोई मुझे बता सकता है कि वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत क्या था, क्या था, हम्म, क्या चर्चा चली थी यहाँ पे, मालूम है किसी को? तो थम्स अप करके बताओ फटाफट से, अगर किसी को मालूम है तो, वरना चलो हम आगे बढ़ाते हैं गाड़ी को। तो मैंने क्या बताया, यहाँ पर कंपैरिजन हुआ था, ठीक है, यहाँ पर कंपैरिजन हुआ था, किसके साथ हुआ था, जीन के साथ किया गया था, जीन के साथ, ठीक है। तो यहाँ कहा गया था कि भाई जैसे जीन का व्यवहार है, ठीक है, जैसे जो जीन होता है, जीन का व्यवहार है, व्यवहार था युग्मकों के साथ आता है वो, ठीक है, किसके, युग्मकों के साथ आगे जाता है। जैसा जीन का व्यवहार है, युग्मक क्या करेंगे, उसको अपने साथ लेके अगली पीढ़ी में जाएँगे, ठीक है। युग्मकों के साथ क्या होता है, आगे जाता है, यानी कि अगली पीढ़ी में, ठीक है, लिख सकते हैं अगली पीढ़ी में, यहाँ पर अगली पीढ़ी की बात हो रही है, ठीक है। सेम ऐसा क्रोमोसोम में भी होगा, है ना भाई। जो जीन है वो कहाँ है, डीएनए में। डीएनए कहाँ है, गुणसूत्र में है। तो भाई जब जीन आगे जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो गुणसूत्र है वो भी तो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे ये जो क्रोमोसोम है इसका कंपैरिजन जीन के साथ किया गया था। चलो इसको समझते हैं, ठीक है, इसको समझते हैं, कैसे समझते हैं, चलो हम्म, ये क्या है, ये एक सेल है। क्या बोला मैंने, ये एक कोशिका है, ठीक है, लो जी, ये क्या हो गई, एक कोशिका हो गई। कोशिका के अंदर हमें मालूम है केंद्रक होता है। ये लो जी, केंद्रक आ गया। अब केंद्रक के अंदर क्या होता है, आनुवंशिक पदार्थ होता है, हम सब जानते हैं। ठीक है, तो ये रहे भाई आनुवंशिक पदार्थ, यानी कि गुणसूत्र। गुणसूत्र में तो होता है आनुवंशिक पदार्थ, आनुवंशिक पदार्थ है ना, गुणसूत्र में तो होता है। चलो गुणसूत्र, इस गुणसूत्र को मैं चलो बाहर लेकर आती हूँ। आ जाओ बेटा, बाहर आ जाओ। ये लो, ये रहा गुणसूत्र। ठीक, इस गुणसूत्र के अंदर क्या है, अब डीएनए है। ये रहे डीएनए। ठीक है, डीएनए के ऊपर क्या होता है, जीन होते हैं इसके ऊपर। ठीक है, तो हमने क्या कहा भाई, जब गुणसूत्र अगली पीढ़ी में जा रहा है तो डीएनए जाएगा, डीएनए जाएगा तो जीन भी जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? हाँ, ये तीनों चीजें साथ में जाएंगी। ठीक, तो यहाँ पर हमें क्या मालूम है कि यहाँ पर ये जो आ, क्या बोलते हैं, अरे तो डीएनए है यार, डीएनए है, ये कैसा है, डबल हेलिक्स है, डबल हेलिक्स है। ठीक है, डबल हेलिक्स है। हम्म, अब इसके ऊपर क्या होती है, कुछ छोटे छोटे टुकड़ों जैसी संरचना जो होती है उसको हम जीन कहते हैं। और जीन ही क्या करते हैं, हमने क्या बोला कि ये क्या करते हैं, करेक्टर्स पास करते हैं नेक्स्ट जनरेशन में। तो भैया गुणसूत्र के लिए भी यही कहा, तो यहाँ पर ये कंपैरिजन हुआ था कुल मिला के। हम्म, चलो आगे समझते हैं, क्या समझते हैं देख लो कि भाई जीन जो क्या होता है। अगर मैं कहूं कि जीन की बात हो रही है तो जीन क्या है, खंड है, किसका, डीएनए का। ठीक है, डीएनए का। अब ये जो डीएनए है, अगर मैं बोलूं कि ये डीएनए का खंड है, अब ये जो डीएनए है, ये डीएनए क्या होते हैं, हुँ? जब ये आ, क्या बोलेंगे इसको, आपस में मिलते हैं, जीन जो आपस में मिलते हैं तो डीएनए बनाते हैं। ठीक है, एक साथ ये जीन जब एक साथ आते हैं तो डीएनए बना दिया है। अब जो डीएनए बना है, ये डीएनए कहाँ है, गुणसूत्र में है। ठीक है, गुणसूत्र में होता है। ठीक है ना, तो यहां पर हम कह सकते हैं कि यहां पर ये जो गुणसूत्र है, ये जो क्रोमोसोम है, कि ये डिसाइड करता है कि कहां पर क्या लक्षण दिखाना है। हम ये कह सकते हैं कि कहां पर क्या लक्षण दिखाना है। ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपको याद है कि हमने कुछ 1900 1900 करके अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, तो हम क्या बोल रहे थे कि भाई ईयर 1900 में क्या हुआ, तीन महान वैज्ञानिक आए हमारे पास, तीन महान वैज्ञानिक। ठीक है, तीन महान वैज्ञानिक आए जिनका नाम क्या था, पहले थे ह्यूगो डुब्रिज, ह्यूगो ह्यूगो डी ब्रिज, ठीक है, पहले ये थे। दूसरे कौन थे? दूसरे हमारे पास आए कार्ल कोरेंस, ठीक है, और तीसरे हमारे पास कौन आए? वॉन शेरमाक, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया था, इन्होंने ही तीनों ने मिलके क्या किया भैया, जो मेंडल जी का जो, जो भी कुछ कार्य था उसको क्या बोला, पढ़ा। पढ़ने के बाद बोला कि भाई ये तो बिल्कुल ठीक है, कोई कमी नहीं है। और इसी वजह से उन्होंने क्या बोला, मेंडल जी को जनक बोला, इसीलिए इन्होंने जनक नाम दिया। आनुवंशिकता के जनक कौन है? मेंडल साहब, ठीक है, मेंडल जी, ठीक है, इन्होंने ही बताया था मेंडल जी को जनक आनुवंशिकता का, ठीक है। यहाँ पर इसको स्टार मार्क कर देते हैं भाई, एक नंबर में ये फंस जाता है, हम्म, कि भाई आनुवंशिकता का जनक कौन है, ठीक है। चलो क्लियर यहाँ तक। अब हम क्या बात करते हैं, हम्म, अब हम क्या बात करते हैं, क्या बात करेंगे अब हम बताओ, हम्म, कि मेंडल के जो ये जितना भी कुछ मेंडल जी ने किया था उसका फेल होने का कारण क्या था, ठीक। तो एक पेज और बढ़ा लेते हैं, चलो यहाँ पर, फिर उसको डिटेल में पढ़ लेंगे। एक पेज और बढ़ा लेते हैं, चलो आ जाओ। तो भाई फेल होने का कारण क्या था कि अगर मैं कहूं उस समय पर प्रचार या सं, संचार की व्यवस्था नहीं थी, उसके फेल होने का कारण जो मेंडल जी के जितना भी एक्सपेरिमेंट था, तो पहला मैंने बोला कि उस समय पर एक बेहतर बेहतर प्रचार या संचार व्यवस्था नहीं थी, ठीक है, व्यवस्था नहीं थी। जैसे आज के टाइम पे क्या है भाई, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, इंटरनेट हो गया है, मोबाइल हो गया है, सोशल मीडिया हो गया है, ठीक है, न्यूज़ हो गई हैं, बहुत बड़े बड़े पब्लिशर्स हैं जो पब्लिश करते हैं चीज़ें, है ना, दूसरों की। तो उस टाइम पे क्या ऐसी व्यवस्थाएं नहीं थी जो यहाँ पर मेंडल जी को सपोर्ट कर सके, इसीलिए जब लोगों तक पहुंची नहीं बातें तो उसको गलत साबित कर दिया गया। हम्म, चलो दूसरा मैंने क्या बोला, मैंने दूसरा बोला कि भाई जो प्रयोग किया था उन्होंने, ठीक है, तो इस प्रयोग में क्या हुआ, गणितीय, गणितीय और संख्यात्मक, यानी कि भाई वो क्या ले आए यहाँ पर बायोलॉजी में, मैथ्स ले आए, गणितीय व संख्यात्मक संख्यात्मक क्या, विश्लेषण, विश्लेषण, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर क्या किया, यूज किया, ठीक है। अब जब बायो की क्लास में मैथ्स पढ़ोगे तो फेल तो होगे ही ना, ठीक है, बायो की क्लास में जब मैथ्स पढ़ोगे तो फेल तो होगे ही, तो इसीलिए मेंडल जी को वहां पर गलत साबित कर दिया गया कि भाई मैथ्स तो हम जानते नहीं हैं, ठीक है, मैथ्स वाले टीचर्स अलग ही होते हैं बिल्कुल। जब उनको मैथ्स पता ही नहीं था जो वैज्ञानिक बायोलॉजी से रिलेटेड थे, तो क्या करते वो लोग भाई, उन्होंने बोला मेंडल जी ये तो आप गलत बता रहे हो, नहीं हो पाएगा, ठीक है। हम्म, इसीलिए तो जितने भी गणित के वहां पे वैज्ञानिक, गणित के नहीं, जितने भी बायोलॉजी के वैज्ञानिक थे, उन्होंने बोला भाई बायो में मैथ्स कैसे इस्तेमाल हो जाएगी, तो उन्होंने क्या बोला कि नहीं हम एग्री नहीं करते, तो इसलिए इसको बाहर कर दो, हम इसको नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलो उसके बाद था कि भाई बातें सिर्फ लिखी हुई थी, सिर्फ उनका जो बातें थी वो बातें सिर्फ लिखी हुई थी, ठीक है, कोई प्रूफ नहीं था, बातें सिर्फ लिखी थी, कोई प्रूफ नहीं था उसका उनके पास, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाए भाई जब कोई प्रूफ ही नहीं है, लिखी हुई बातों पे कौन भरोसा करता है भाई, लिखी हुई बातों पे कौन भरोसा करेगा, हर चीज का प्रूफ चाहिए। जब प्रूफ नहीं दे पाए तो इसलिए भी वो फेल हो गए, ठीक है ना। तो ये थे कुछ खास रीजन, चलो फटाफट से देख लेते हैं। तो भाई आजकल की तरह उन दिनों पे क्या था, कोई खास क्या नहीं था, संचार की सुविधाएं नहीं थी जिसको, जिससे कार्य का प्रचार मिल पाता उनको। हम्म, फिर मेंडल के समकालीन वैज्ञानिकों को, वैज्ञानिकों को क्या नहीं आया, अच्छा नहीं लगा, ठीक है, समझ नहीं आया, समझ बोल सकते हैं नहीं आया, क्योंकि ये लोग क्या थे, प्रकृति की विविधता के आभासी सतत रूप से परिचित थे सिर्फ, ठीक है। तीसरा क्या था, उस समय के जीव वैज्ञानिकों को मेंडल का जीव घटना के स्पष्टीकरण के लिए अपनाया गया गणितीय आधारित रास्ता बिल्कुल नया और कई जीव वैज्ञानिकों द्वारा अस्वीकार किया गया। उन्होंने बोला कि भाई मैथ्स मैथ्स है, बायो बायो है, जैसे मैथ्स और बायो वाले बच्चों में रहता ना, I am the best, I am the best, वही चीज थी। बायो वालों ने बोला कि भाई साहब मैथ्स एक्सेप्टेबल नहीं है, हम मानते ही नहीं है कि मैथ्स से आप बायोलॉजी कर सकते हो, ठीक। और लास्ट में भले ही मेंडल का कार्य ये इंगित करता था कि कर्क यानी कि जीन विविक्त यानी कि असतत इकाइयां होती हैं, फिर भी वो इनकी उपस्थिति का भौतिक प्रमाण नहीं दे पाए थे, नहीं दे पाए, ना ही ये बता पाए कि वो किस पदार्थ के बने हुए होते हैं। सबको पता था जीन क्या है, कैसे बने हैं, लेकिन सिर्फ लिखित में था, वो प्रूफ नहीं कर पाए इसको, इसी वजह से रिजेक्शन हो गया, ठीक। अब 1900 में तीन वैज्ञानिक आए, डीब्रिज, ठीक है, कॉरेंस और वॉन शेरमाक, ये आए। इन्होंने क्या किया, स्वतंत्र रूप से क्या किया, लक्षणों की वंशागति संबंधित मेंडल के परिणाम की पुनः खोज करी। अभी बताया था मैंने आपको कि इन तीनों ने क्या किया, पुनः खोज कर ली थी, है ना।
इस समय माइक्रोस्कोपी यानी कि सूक्ष्म दर्शी जो होते हैं कि तकनीक में प्रगति होती जा रही थी, अच्छे अच्छे डेवलप्ड माइक्रोस्कोप आ चुके थे, है ना। तो इसी वजह से वैज्ञानिक ने सावधानी से कोशिका विभाजन को देखने में समर्थ हो चुके थे। उनको समझ में आ गया था कि अच्छा, इस डेवलप्ड माइक्रोस्कोप के हिसाब से हम लोग ये देख सकते हैं। हुँ? कोशिका केंद्रक में एक संरचना की खोज हो चुकी थी जो कोशिका विभाजन के पहले द्विगुणित एवं विभाजित हो चुकी थी। ठीक है, ठीक है जी। इनको क्रोमोसोम, ठीक है, या, या रंग जाने के गुण के कारण रंगीन काय कहा गया। क्रोमोसोम को रंग जाने के कारण, यानी कि हो सकता है उन्होंने स्टेन किया हो उसको, ठीक है, अभिरंजित किया हो, इस वजह से इसको क्या नाम दिया गया, रंगीन काय। ठीक है, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे बात करते हैं हम किस चीज की, कि अगर हम सेल साइकिल की बात करते हैं, हम्म, सेल साइकिल की यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, ये रहा हमारा सेल साइकिल। ठीक है, सेल साइकिल में क्या होता है, ये एक ये फेज होता है ऐसे, हम्म, ये फेज होता है और ये फेज होता है। ठीक है, इस तरीके से। तो हमारा ये फेज क्या हो गया, जी वन हो गया है। ठीक है, ये क्या हो गया, एस हो गया है, जी टू हो गया है, और ये क्या हो गया है, आर। ठीक है, चलो आर फेज हो गया है। अब यहाँ पे क्या बात करनी है भाई, जी वन फेज में क्या बोला हमने कि भैया एक क्रोमोसोम है, उसमें डीएनए है। यहाँ पर क्या है, पेन क्यों नहीं आया भाई, अरे अच्छा ये हो गया, हमसे गलती हो गई, पेन सेलेक्ट हो गई। लो, अब हमने क्या बोला कि यहाँ पर जीवन, हम्म, जीवन फेस में क्या है, एक क्रोमोसोम है। क्या है, एक क्रोमोसोम है, ये लो जी क्रोमोसोम है ये। ठीक है, क्रोमोसोम में क्या है, डीएनए है। क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्र, इसमें क्या है, डीएनए है। ठीक, अब ये जो डीएनए है, ये डीएनए जब एस फेज में आएगा, ये वाला जो डीएनए जब एस फेज में आएगा, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, यहाँ सिंथेसिस होती है। क्या होती है यहाँ पे, सिंथेसिस होती है। एस फेज क्या है, ये सिंथेसिस है ना, ये है ना। यहाँ क्या होगा, डीएनए जो यहाँ अलग कलर से लिख देते हैं, चलो यहाँ पे, यहाँ क्या होगा, जो सेल है, ठीक है, वो क्या होगा उसमें, हम्म, जो सेल का डीएनए है वो क्या हो जाएगा, द्विगुणित हो जाएगा। यहाँ पर ये डीएनए जब यहाँ आएगा तो ये क्या हो जाएगा, द्विगुणित, द्विगुणित हो जाएगा, हो जाता है। यानी कि कैसे हो जाएंगे यहाँ पे एस फेज में दोनों इस तरीके से, ठीक है, दो हो जाएंगे यहाँ पर, या फिर इसको बोल सकते हैं ऐसे, ऐसे हो जाएंगे ये। ठीक है, ऐसे तो नहीं बोलेंगे हम इसको, ऐसे बोलेंगे कि ऐसे हो जाएंगे, द्विगुणित हो जाएंगे इस तरीके से। ठीक है, फिर हमारा जी टू फेस आता है। ठीक, चलो ये क्या हमारा सेल साइकिल है, सेल साइकिल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, सेल साइकिल में क्रोमोसोम जो होते हैं, यानी कि गुणसूत्र जो होते हैं, जो क्रोमोसोम होते हैं वो क्या होते हैं, इनके अंदर, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होते हैं, डीएनए होते हैं, ठीक है। क्रोमोसोम के अंदर डीएनए होते हैं। और हमने क्या बोला, <clears throat> हम यहाँ पे क्या बात, यहाँ देखो, यहाँ क्या है, अगर मैं जीवन फेज की बात कर रही हूँ, ठीक है, इसको यहाँ पे समझो, जीवन फेज में क्या है, ये ऐसे डीएनए है, ये एक ये रहा, एक ये रहा अलग, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, इस तरीके से क्लोज आते जा रहे हैं, जी टू में क्या हुआ, क्लोज आ गए हैं, ठीक है। फिर यहाँ अर्धसूत्रण हुआ, पहला अर्धसूत्रण हुआ तो यहाँ क्या हुआ देखो, ये इस तरीके से क्या है, पास पास आ गया और क्या करने लग गए भाई, यहाँ पे युगली बनने लग गई है, हम्म, यहाँ पे इस तरीके से। फिर इसके बाद अर्धसूत्रण टू में आए तो यहाँ क्या हुआ, ये वाला पोर्शन अलग उसमें आ गया सेल में और ये वाला अलग में आ गया, ठीक है। फिर जब जनन कोशिका की बात बारी आती है यहाँ पर, तो ये वाला जो है इधर चला गया, ये इधर चला गया, ये इधर चला गया, ये इधर चला गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि भाई जो जितने भी ये हैं, ठीक है, गुणसूत्र हैं, वो अलग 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 होते होते इस तरीके से विभाजित हो जाते हैं, ठीक है। सेल साइकिल में बेसिकली ये होता है कि हमें मालूम है कि क्या होता है, सेल में डीएनए होता, गुणसूत्र होता है, गुणसूत्र में क्या होता है, एक सेल के अंदर क्या है, गुणसूत्र है, गुणसूत्र के अंदर क्या है, डीएनए है, डीएनए के अंदर क्या है, जीन है, और ये सारे के सारे इकट्ठे होके क्या है, दूसरी जनरेशन में चले जाते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं अब कि भैया अभी तक हमने 1902 की बात करी थी, है ना, हम क्या बात कर रहे थे अभी तक, सॉरी 1900 की बात करी है हमने अभी तक, हम्म, 1900 की बात करी है, लेकिन अब हम 1902 पर आ गए हैं, ठीक है। अभी तक हम 1900 तक थे, अब 1902 में आ गए हैं। तो 1902 में क्या हुआ, जो अर्धसूत्री विभाजन के दौरान क्रोमोसोम की गति का ज्ञान हो गया था, ठीक है, कि भाई जब अर्धसूत्री विभाजन की बात चल रही थी तो वहां पर उन्होंने क्रोमोसोम की गति को भी देखा। हम्म, क्या देखा, क्रोमोसोम की गति को देखा। किसने देखा, वॉल्टर सटन और थियोडर बोमेरी ने देखा, ठीक है, कि क्रोमोसोम का व्यवहार बिल्कुल जीन जैसा है। उन्होंने बोला कि जैसे क्रोमोसोम है, जैसे जीन है, क्रोमोसोम भी बिल्कुल वैसा ही करता है, ठीक है। तो इन्होंने मेंडल के नियमों को देखा, समझा और क्या बोला कि भाई जो कोशिका विभाजन की समसूत्रण एवं अधिसूत्रण विधियों में गुणसूत्रों के व्यवहार को ध्यान में रखते हुए समझाया जा सकता है, उन्होंने ऐसा कहा। उन्होंने कहा कि जीन के समान ही जो गुणसूत्र होता है वो भी युग्म में, युग्म के रूप में पाए जाते हैं तथा एक अलील के दोनों जीन समजात स्थान पर विद्यमान होते हैं। मतलब कि जैसे जीन होते हैं वो पेयर में होते हैं, बिल्कुल वैसे ही क्या है, ये भी ऐसे ही पाए जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करें भाई, जब हमने बात कर ही ली है कि यहाँ पर क्या है, जीन के समान गुणसूत्र में, यानी कि हमने जीन की तुलना किससे करी है, गुणसूत्र के साथ करी है, तो चलो कर लेते हैं, इसको आगे बढ़ा लेते हैं, है ना। तो हम कह सकते हैं कि भाई जैसे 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 जीन अलग होते हैं यानी युग्मक में, वैसे ही क्या है, बिल्कुल क्रोमोसोम भी अलग हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमने क्या बोला, चलो क्रोमोसोम की और जीन की तुलना करते हैं, ठीक है। क्रोमोसोम, ठीक, यानी गुणसूत्र, और यहाँ क्या आ गया आपका जीन, ठीक है। चलो ठीक है, अब हमको मालूम है कि अगर क्रोमोसोम की बात करें तो क्रोमोसोम कैसे होते हैं हमारे पास, कैसे होते हैं क्रोमोसोम, कुछ इस तरीके से, है ना, ये क्रोमोसोम होते हैं ऐसे बिल्कुल, ठीक है। तो क्रोमोसोम के ऊपर क्या होते हैं, डीएनए होते हैं, हमें मालूम है कि इनमें क्या हो गए, डीएनए हो गए हैं, ठीक। चलो ठीक है, अब हमें क्या मालूम है कि जीन कैसे होते हैं, जीन कैसे होते हैं कि भाई जीन को हमने क्या कहा था, मेंडल जीन है कैपिटल टी कैपिटल टी कहा था। अब अगर इसको ब्रेक करेंगे तो कैसे मिलेगा, ये हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा, है ना। और अगर इसको ब्रेक करेंगे तो ये कैसे मिलेगा हमें, ये हमें कैसे मिलेगा, हाँ दो भागों में मिल जाएगा ना, ऐसे और ऐसे, है ना, दो भागों में हो गया है। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं भाई, पहला पॉइंट कि ये जो होते हैं जोड़ों में होते हैं क्रोमोसोम, जोड़ों, अरे जोड़ों में, जोड़ों में दो दो बार लिख दिया, जोड़ों में होते हैं, होते हैं, ठीक है। वहीं अगर मैं जीन की बात करती हूँ तो देखो जीन भी तो पेयर में ही है ना, जोड़े में मौजूद है, हाँ। तो यहाँ भी क्या है, ये भी किसमें है, जोड़े में होते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर युग्मक जनन के दौरान अगर बात करी जाए कि भाई युग्मक जनन के दौरान इस प्रकार विसंयोजित, इस प्रकार आजा, हम्म, इस प्रकार विसंयोजित, इस प्रकार विसंयोजित होते हैं, होते हैं कि एक युग्मक, एक युग्मक क्या होता है, एक युग्मक जोड़े में से, जोड़े में से केवल एक ही जाता है, केवल एक ही जाता है आगे, ठीक है, कि हमने क्या बोला, यहाँ पेयर है ना, तो इस पेयर में से एक में सिर्फ एक ही जाएगा और दूसरे में दूसरा जाएगा। ठीक है, इस तरीके से। फिर अगर मैं यहाँ की बात करूं तो यहाँ पे ये क्या बोलते हैं कि युग्मक जनन के दौरान, युग्मक जनन के दौरान विसंयोजित, विसंयोजित होते हैं और जोड़ों में से केवल, जोड़ों में से केवल क्या होता है? हाँ, जोड़ों में से केवल, जोड़ों में से केवल क्या होता है? एक ही युग्मक, एक ही युग्मक प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। ठीक है, दोनों में से एक ही जाएगा आगे, इधर भी और इधर भी। ठीक है, ये इनकी तुलना हो रही है यहाँ पे। वहीं अगर तीसरे पॉइंट की बात करती हूं मैं, लो तीसरा पॉइंट लिख देते हैं। तो तीसरा पॉइंट क्या है यहाँ पे कि अलग-अलग जोड़े एक दूसरे से स्वतंत्र क्या होते हैं, विसंयोजित होते हैं। ठीक है, कि भाई अलग-अलग, अलग अलग जोड़े एक दूसरे से स्वतंत्र विसंयोजित, विसंयोजित होते हैं। ठीक है, फिर अगर मैं यहीं पे जीन की बात करती हूँ तो जीन में क्या हो रहा है यहाँ पर कि भाई यहाँ पर एक जोड़ा, यहाँ पर एक जोड़ा दूसरे से क्या है, स्वतंत्र विसंयोजित, विसंयोजित होता है। ठीक है, यहाँ पर भी सेम चीज है, यहाँ पे भी सेम चीज है। तो यहाँ पर तुलना में क्या उनको पता चला कि भाई ये सब का सब तो एक ही चीज है, कुछ भी अलग नहीं है, सब एक ही चल रहा है। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि भाई कि एक कोशिका के अंदर केंद्रक होता है। ठीक है, अभी तक हम यही बात करते आ रहे हैं कि एक कोशिका है, कोशिका के अंदर केंद्रक है, केंद्रक के अंदर क्या है, गुणसूत्र है, गुणसूत्र के अंदर डीएनए है, डीएनए के अंदर जीन है। तो भाई जब जीन एक से दूसरे में पास हो रहा है तो क्रोमोसोम क्यों नहीं जाएगा, क्रोमोसोम भी तो जाएगा ना। हम्म हम्म तो यहाँ पर जब तुलना हुई तो पता चला कि भाई दोनों ही जाएंगे आगे, दोनों में कोई खास ज्यादा अंतर नहीं था। चलो अब क्या है, सटन और बोवरी ने तर्क किया कि क्रोमोसोम युग्म का जोड़ा बन जाना या अलग होना अपने में ले जाए जा रहे कारकों की विसंयोजन का कारण बनेगा। अभी अभी हमने ये बात कर ली है, है ना।
सटन ने क्रोमोसोम के विसंयोजन के ज्ञान के मेंडल के सिद्धांतों के साथ जोड़कर वंशागति का क्रोमोसोमवाद या फिर सिद्धांत प्रस्तुत किया। तो यहाँ पर मेंडल जी ने इतने अच्छे काम किए थे कि उनके इस काम की वजह से क्या हुआ कि भाई इतने सारी चीजें हमारे सामने आ गई, वरना पता ही कैसे चलता कि जीन क्या है, क्रोमोसोम क्या है। ठीक है, हम्म, चलो आगे बढ़ जाते हैं। हाँ, इससे पहले एक और चीज आ जाती, नहीं यही आती है, हाँ, कि वंशागति के क्रोमोसोम सिद्धांत का प्रयोगात्मक वर्णन की बात की जा रही है। ठीक, तो यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पर हम बात किसकी करेंगे, टी एच मॉर्गन साहब की। टी एच मॉर्गन, ठीक है, T H Morgan. Star mark कर रही हूँ, देख लेना कि भाई वंशागति के क्रोमोसोम सिद्धांत का वर्णन किसने किया था, तो हमारे टी एच मॉर्गन साहब थे जिन्होंने ये वर्णन किया था। हम्म, ठीक है, तो यहाँ पर इनको क्या बोला जाता है, आधुनिक वंशागति का जनक बोला जाता है। दूसरे कलर से लिख देते हैं इसको, क्या बोला जाता है इनको, इनको बोले हैं, बोलते हैं हम आधुनिक वंशागति, वंशागति का जनक कहा जाता है इनको, फादर ऑफ एडवांस्ड जेनेटिक्स। ठीक है, फादर ऑफ एडवांस्ड जेनेटिक्स। चलो ठीक है, इतना समझ गए हम। अब यहाँ पर इनका पूरा नाम आप में से कितने बच्चों को मालूम है कि इनका पूरा नाम क्या है? कौन बता सकता है? फटाफट से बता दो, जल्दी से बता दो, कौन बता सकता है कि टी एच मॉर्गन साहब का पूरा नाम क्या है? बताओ जल्दी। चलो ठीक है, मैं ही बता देती हूँ। इनका नाम क्या है? थॉमस हंट मॉर्गन। ठीक है, थॉमस हंट मॉर्गन, ये इनका पूरा नाम है। अब इन्होंने किसके ऊपर काम किया था, ये किसको पता है? तो इन्होंने काम किया था भाई फ्रूट फ्लाई पे। किस पे काम किया था इन्होंने? फ्रूट फ्लाई पे काम किया था इन्होंने। ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम कहते हैं ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिलस मेलानो, मेलानोगेस्टर।
ठीक है, ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिलस मेलानोगैस्टर, ये है, अंडरलाइन करना बिल्कुल मत भूलना। ये क्या है? एक मक्खी है। हम्म, ये क्या है? एक मक्खी है। फ्लाई से ही समझ गए होगे मक्खी को क्या बोलते हैं, फ्लाई बोलते हैं। फ्रूट क्या है? फल है, फल वाली मक्खी है, ड्रोसोफिलस मेलानोगैस्टर। ठीक है, चलो ठीक है, इतनी चीज समझ में आ गई है। अब यहाँ क्या हुआ था, इन्होंने इसको क्यों चूज करा ये भी देखो। इसको चूज करने के ना कुछ कारण थे, हम्म, कि भाई क्यों किया गया। तो क्यों किया? क्योंकि ये अपना पूरा जीवन चक्र दो सप्ताह में पूरा कर सकती थी। सोचो, सिर्फ और सिर्फ दो सप्ताह, यानी टू वीक्स। इनमें एकल मैथुन से विशाल संख्या में संतति मक्खियों का उत्पादन संभव था, एकल मैथुन से, सोचो। साथ ही लिंगों का विभेदन बिल्कुल स्पष्ट था, हम पहचान सकते थे कि इनमें से मादा कौन सी है और नर कौन सा है। नर और मादा की आसानी से पहचान की जा सकती थी, बिल्कुल कर सकते थे, बताएंगे कैसे कर सकते थे। साथ ही इसमें आनुवंशिक विविधताओं के अनेक प्रकार थे जो कम क्षमता वाले माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप से देखे जा सकते थे। ये देखो, ये जो छोटा वाला है ये क्या है? नर है, और जो बड़ी वाली है वो क्या है? मादा है। तो यहाँ पर ये जो ड्रोसोफिला है इसमें जो नर होता है वो छोटा होता है और जो मादा होती है वो बड़ी होती है। इस चीज को ध्यान में रखने वाली बात है। हाँ चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब इस विचार के विश्लेषणों का अनुपात करते हुए थॉमस हंट मॉर्गन तथा उनके साथियों ने वंशागति का क्रोमोसोमवाद या सिद्धांत का प्रयोगात्मक सत्यापन किया। हम्म, और यौन जनन उत्पादन विभेदन के लिए खोज के आधार की नींव डाली। ठीक है, तो ये क्या था? इनका काम था, इनके और इनके साथियों का। अब मॉर्गन ने क्या किया था? फल मक्खियों यानी कि फ्रूट फ्लाई, मैंने बोला फल मक्खी यानी फ्रूट फ्लाई पर काम किया जो ऐसे अध्ययनों के लिए बिल्कुल उपयुक्त पाई गई, यानी कि बिल्कुल सटीक बैठी इनके एक्सपेरिमेंट के लिए। इन्हें प्रयोगशाला में सरल कृत्रिम माध्यमों पर रखा जा सकता था। ठीक, चलो हाँ, अब हमारे पास इसके बाद आता है संलग्नता और पुनर्योजन। ठीक है, ये भी इंटरेस्टिंग सा है थोड़ा सा, इसको भी समझ लेते हैं कि भाई यहाँ पे क्या बोलेंगे हम। यहाँ पे कहेंगे संलग्नता को लिंकेज और पुनर्योजन को क्या बोलेंगे हम? रिकॉम्बिनेशन। ये क्या है? सहलग्नता, ठीक है, यानी कि लिंकेज। ठीक, सहलग्नता मतलब साथ में लगना, लिंक, लिंक देख रहे हो इसका शब्द लिंक, लिंक हो रही है कोई चीज। ठीक, फिर है पुनर्योजन। ठीक है, फिर क्या है? पुनर्योजन यानी कि रिकॉम्बिनेशन, पुनः मतलब दोबारा, रिकॉम्बिनेशन।
ठीक है, हम्म, ये हो गया। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर क्या बनाती हूं मैं, यहाँ पर लिंकेज में दो क्रोमोसोम बनाते हैं, ठीक है। चलो अब हमको मालूम है कि भाई क्रोमोसोम क्या होते हैं, वंशागत होते हैं। अगर हम क्रोमोसोम की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, वंशागत होते हैं, ठीक है। ये क्या है, वंशागत है क्रोमोसोम, ठीक है। और क्रोमोसोम में क्या होता है, डीएनए। डीएनए में क्या है, जीन है, है ना। डीएनए में क्या है, जीन है। तो चलो बनाते हैं। लो, ये क्या हो गए आपके दो क्रोमोसोम हो गए। अब इस क्रोमोसोम पे क्या है, जीन है हमारे पास, ठीक है, ए और बी। डार्क कलर लेते हैं थोड़ा सा, है ना, रेड ले लेते हैं। चलो, एक पे कैपिटल ए कैपिटल बी और दूसरे पे कैपिटल ए, ओ सॉरी स्मॉल ए और स्मॉल बी, ठीक है। इस पे क्या है, कैपिटल ए कैपिटल बी, ठीक। इस पे क्या है, स्मॉल ए स्मॉल बी, ठीक है। दोनों को अलग अलग कलर से दिखा रहे हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब जब भी ये गुणसूत्र नए युग्मकों को बनाएंगे, जब भी ये जो गुणसूत्र है या क्रोमोसोम है नए गुणसूत्रों को बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, देखो इस तरीके से। देखो बहुत आराम से धीरे धीरे समझा रही हूँ, बिल्कुल समझना अच्छे से, कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल भी। एक यहां जाएगा और एक यहां जाएगा, ठीक है, ऐसे ही जाएगा बिल्कुल, है ना, ऐसे ही जाएगा, ऐसे ही जाएगा ना, ऐसे ही जाता है ना, हाँ। तो यहाँ पर क्या होगा भाई, कैपिटल ए और स्मॉल, कैपिटल ए और कैपिटल बी एक तरफ जाएगा, स्मॉल ए स्मॉल बी एक तरफ जाएगा। कैसे जाएगा, ये देखो, ये वाला capital A capital B small A small B, अब यहां पर आ गया, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, यहां पर भाई जब ये यहाँ युग्मक बनेंगे इसका मतलब क्रोमोसोम अलग हुए, है ना, क्रोमोसोम अलग हुए तो क्रोमोसोम अलग होंगे तो मतलब जो जीन है यहाँ पर वो जीन भी तो अलग होंगे, है ना। इन क्रोमोसोम्स के साथ क्या होगा, जीन भी तो अलग होंगे जब ये यहाँ पे अलग हुए हैं तो। क्लियर है ना इतनी बात? हम्म, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये क्या जो जीन है, ठीक है, यहाँ पर ये जो जीन है इनके मध्य की दूरी देखो कम है। ये जो जीन है यहाँ पर इनके जो बीच की दूरी है ये ये क्या है, कम है। यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ पर जो जीन है उनके मध्य की दूरी कम है, दूरी कम है, ठीक है, कम है तो इसका मतलब यहाँ पर जो है दूरी कम है, दूरी का मतलब जो बॉन्ड है इनके बीच, ठीक है, हम यहाँ बॉन्ड की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो कम है, यहाँ पर बॉन्ड बना है, कम है तो ठीक, तो कम है तो इसी को क्या बोलेंगे, ये जो बॉन्ड बना है ना इनके बीच, यही क्या है, ये लिंकेज क्या करेंगे, इसे लिंकेज करेंगे, ठीक है, लिंकेज कहेंगे इसको, ठीक। अब इसलिए ये एक दूसरे को प्रभावित नहीं कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ये इसलिए एक दूसरे को, क्योंकि ये जो जीन है इनके बीच में क्या है, दूरी कम हो गई है, है ना, और दूरी कम हो गई है तो क्या है भाई, जब दूरी कम है तो यहाँ पे बॉन्ड भी बनेगा और इसे ही क्या कहेंगे हम, लिंकेज कहेंगे, ठीक है। ये इनके बीच में लिंकेज बन रहा है, इस वजह से ये एक दूसरे को प्रभावित नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो पास पास है, बिल्कुल कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, ठीक। चलो इसी तरीके से अगर मैं यहां बना के समझाती हूं आपको, यहाँ पे क्या समझाना है, यहाँ पे समझाना है भाई, जब हम बात क्रॉसिंग ओवर की करते हैं तो हम सपोज कर रहे हैं, यहाँ पर हम क्रॉसिंग ओवर की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर की बात करते हैं, ठीक है। तो क्रॉसिंग ओवर में क्या होगा, यहाँ पर ये देखो, यहाँ पे भी ऐसे गुणसूत्र हैं, ठीक है, इसमें भी क्या होगा, capital A capital B, small A small B, इसमें भी होगा भाई, एक गुणसूत्र बड़ा बन गया, एक छोटा बन गया, ऐसे। लो जी, यहाँ आ गया आपका कैपिटल ए, यहाँ आ गया कैपिटल बी, और यहाँ आ गया आपका स्मॉल ए, यहाँ आ गया स्मॉल बी। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जब हम इनके बीच में क्रॉसिंग ओवर कराएंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा कि भाई जब पुनर्योजन की बात चलेगी यहाँ पर, तो पुनर्योजन में क्या होगा, युग्मकों का निर्माण होगा। यहाँ पर लिख देती हूँ कि जब पुनर्योजन होगा, क्योंकि हम पुनर्योजन रिकॉम्बिनेशन की बात कर रहे हैं ना यहाँ पर, तो पुनर्योजन में क्या हो रहा है, युग्मकों का निर्माण, है ना, युग्मकों का निर्माण हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होगा, जो जीन है, इस जीन के मध्य जो है दूरी क्या है, दूरी ज्यादा है, जो आप क्या है देख सकते हो बहुत आसानी से, ठीक है। यहाँ पे दूरी ज्यादा है, दिख रही है ये, है ना, यहाँ पे दूरी क्या थी, कम थी, यहाँ पे दूरी क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ पर पुनर्योजन के टाइम पे जब युग्मकों का निर्माण होगा, यहाँ संलग्नता की बात चली थी, हम्म, कि ये साथ साथ लगे हुए हैं क्योंकि इनकी दूरी कम है, ठीक है, यहाँ संलग्नता की बात चली है। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ दूरी ज्यादा है, इसलिए यहाँ पर इनको पास लाने के लिए क्रॉसिंग ओवर करवाना पड़ेगा, ठीक है।
हम्म, यहाँ क्या है, दूरी ज्यादा दिखेगी, मतलब जब यहाँ पर पुनर्योजन होगा ना, ठीक है, क्रॉसिंग ओवर के दौरान, क्रॉसिंग ओवर के दौरान यहाँ पे क्या होगा, पुनर्योजन होगा, ठीक है। कैसे होगा पुनर्योजन, ये देखो, इसको समझो कैसे होगा। एक इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, और दूसरा इस तरीके से आ जाएगा। बनेगा कैसे, ये रहा आपका कैपिटल ए कैपिटल बी, है ना, और ये क्या रहा, स्मॉल ए स्मॉल बी। ये इस तरीके से बनेंगे। यहाँ बिल्कुल सीधे सीधे आ गए थे, यहाँ पे इस तरीके से क्रॉस मतलब क्रॉसिंग ओवर, यानी कि क्रॉस के ऊपर, तो ये क्रॉस भी कर रहे हैं और एक दूसरे के ऊपर भी है, है ना। चलो ठीक है, अब ये आगे चलकर जब युग्मक बनेंगे ना यहाँ पर, है ना, जब आगे चलकर यहाँ पर क्या बनेगा, युग्मक बनेंगे यहाँ पर। जब आगे चल के युग्मक बनेंगे, एक एक चीज इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो इसको समझने में। जब आगे चलकर यहाँ पर युग्मक बनेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि भाई इनमें देखेंगे कि आनुवांशिक पदार्थ जो है ना मिक्स हो रहे हैं, यानी कि जो नीला वाला पार्ट था लाल में मिक्स हो रहा है, लाल वाला पार्ट नीले में मिक्स हो रहा है। कैसे होगा, इस तरीके से आ जाएगा। देखो समझो कैसे आ जाएगा, इस तरीके से, ये ऐसे आ जाएगा और ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है। कैसे बनाएंगे इसको ये देखो अब। चलो अगले पेज पे देख लेते हैं, है ना। देखो अगले पेज पे देख लें, यहाँ पर कैसे बनेंगे, ये ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा, ठीक। एक ऐसे आ जाएगा, एक ऐसे आ जाएगा, ऐसे तो आएगा ना, ये वाला और ये वाला हिस्सा, है ना। देखो कैसे आएगा, एक में क्या आ रहा है हमारे पास, capital A small B, capital A small B, small A capital B, ठीक। कैपिटल ए, कैपिटल ए के साथ क्या आ रहा है, स्मॉल बी आ रहा है, ठीक है। और हमने क्या बोला, स्मॉल ए के साथ क्या आ रहा है, कैपिटल बी। अच्छा, हमने व्हाइट कलर यूज कर दिया यहाँ पे, चलो यार, क्या आ गया यहाँ पे, स्मॉल बी आ गया, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे इसका उल्टा बन जाएगा, कैसा बनेगा भाई, कैपिटल बी आ गया, इसके साथ क्या आया, स्मॉल ए आ गया, है ना, ऐसा आ गया यहाँ पर इसके बाद। और यहाँ कैसा था, यहाँ दोनों कैपिटल थे और दोनों स्मॉल थे, लेकिन यहाँ क्या हुआ, एक कैपिटल एक स्मॉल, एक स्मॉल एक कैपिटल, यहाँ पे ये सीन हो गया। तो यहाँ पर क्या है कि एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड स्टटीवेट, हम्म, अल्फ्रेड नाम के एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने बताया इन वैज्ञानिक ने कि जहां जीन के मध्य दूरी कम होती है, जो जीन होता है इसके मध्य में दूरी कम होती है, दूरी कम होती है, तो क्या होता है, तो सेम क्रोमोसोम, तो सेम क्रोमोसोम युग्मक में जाते हैं, युग्मक में जाते हैं, ठीक है। कि जब सेम क्या बोला, जब जीन जो है क्या होते हैं, इनके बीच में दूरी कम होती है तो सेम क्रोमोसोम क्या होते हैं, युग्मक में जाते हैं। यहाँ ये हमने क्या युग्मक ही तो बनाए थे ना, है ना, ये युग्मक बनाए थे यहाँ पे, तो पूरा एज इट इज ये यहाँ चला गया, एज इट इज ये यहाँ चला गया। लेकिन उन्होंने क्या बोला कि जब इनके बीच में दूरी ज्यादा होती है तो ये क्या होते हैं, युग्मकों के निर्माण में ये मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। क्या बोला इन्होंने कि जब, पहला पॉइंट तो इन्होंने ये बोला है ना, दूसरा पॉइंट क्या बोला इन्होंने कि जब जीन के बीच में, जीन के बीच में या मध्य में क्या हो रहा है, दूरी अधिक होती है या ज्यादा होती है, ठीक है, तो क्या होता है, तो यहां पर विभाजन के टाइम, विभाजन के समय क्या होगा, यहां पर क्रॉसिंग, अ, अ, क्रॉसिंग के टाइम पे, मतलब विभाजन के समय यहां पर क्रॉसिंग में क्या होगा, बहुत ज्यादा चांस होंगे, बहुत ज्यादा चांस होंगे, बहुत ज्यादा चांस होंगे कि जो आनुवंशिक पदार्थ है, जो आनुवंशिक पदार्थ है, ठीक है, जो आनुवंशिक पदार्थ है वो क्या हो जाए, मिक्स हो जाए। किस टाइम पे, क्रॉसिंग ओवर के टाइम पे, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या किया है, क्रॉसिंग ओवर तो करा है ना, है ना। तो उन्होंने ये दो चीज दी, एक तो नंबर वन ये और नंबर टू ये, दो चीजें बताई उन्होंने, ठीक है, कि भाई दी-, जीन के बीच में जब दूरी क्या होगी, दूरी कम होगी तो सेम क्रोमोसोम युग्मक में जाएंगे, और जब जीन के बीच में दूरी ज्यादा होगी तो बहुत ज्यादा चांस है क्रॉसिंग ओवर के टाइम पे कि जो उनका क्या है अनुवांशिक पदार्थ है वो मिक्स हो जाए, मिक्स एंड मैच हो जाएगा। ठीक, चलो ये देखो यहां पर हो रहा है ना, ये पूरा लाल है, ये पूरा नीला है। ये देखो क्या हो गया, देख रहे हो यहाँ पर मिक्स हो रहा है, यहाँ मिक्सिंग दिखा रहे हैं धीरे धीरे धीरे, ये देखो धीरे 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 मिक्सिंग दिखा रहे हैं। Recombination equals to crossing over, बहुत अच्छे से देख लो इस चीज को। ठीक, फिर से देखो कैसे, देखो कलर चेंज कर रहा है ये, इसको क्या बोला, recombination equals to crossing over, है ना। ये देखो कैसे अभी अलग अलग थे, नाच नाच के पास आए और इन्होंने क्या किया, अपना अनुवांशिक जो पदार्थ है वो मिक्स कर लिया, है ना। चलो इसको थोड़ा सा जान लेते हैं अब कि हमारे मॉर्गन साहब ने क्या किया। हम्म, तो हमने क्या बात करी थी कि मॉर्गन साहब ने ड्रोसोफिला के ऊपर काम किया था। हम्म, तो लिंग संलग्न जीन के अध्ययन हेतु मॉर्गन ने ड्रोसोफिला में कई द्विसंकर क्रॉस कराए, बहुत सारे। ठीक, ये मेंडल द्वारा मटर में किए गए द्विसंकर क्रॉस के समान थे, जैसे मेंडल जी ने किया था बिल्कुल वैसा ही था। उदाहरण के लिए मॉर्गन ने पीले शरीर और श्वेत आंखों वाली मक्खियों का संकरण भूरे शरीर और लाल आंखों वाली मक्खियों के साथ किया। ठीक, फिर एफ वन संततियों को आपस में क्रॉस करवा दिया। जो एफ वन संतति आई इनसे, उसको क्या किया हमने, स्वपरागण किया। उसने देखा कि जो दो जीन जोड़ी एक दूसरे से स्वतंत्र विसंयोजित नहीं हुए और एफ टू का अनुपात nine is to three is to three is to one से काफी अलग आया, यानी कि दो जीनों के स्वतंत्रता कार्य करने पर यही अनुपात अपेक्षित था। चलो अब क्या करना है, अब क्या करना है, यहां तक हम समझ गए हैं। तो चलो थोड़ा सा, ये कौन है हमारे, ये है हमारे टी एच मॉर्गन साहब। थोड़ा सा जान लेते हैं इनके बारे में। कौन है ये हमारे, टी एच मॉर्गन साहब हैं ये हमारे। ठीक है, अब इनके बारे में थोड़ी सी चर्चा तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या चर्चा करी है हमने इनके बारे में कि इन्होंने प्रयोग किया था ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर के ऊपर। ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, ठीक है, इसके ऊपर इन्होंने काम किया था। ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, जिसको हमने क्या बोला, फ्रूट फ्लाई।
इसको हमने बोला फ्रूट फ्लाई। अब जैसा कि इन्होंने क्या कहा कि भाई एक लैब में कृत्रिम प्रयोग करना, ठीक है, लैब में क्या किया इन्होंने, कृत्रिम प्रयोग किया। इन्होंने क्या किया, लैब में कृत्रिम क्या किया, प्रयोग, ठीक है। एक तो इन्होंने लैब में कृत्रिम प्रयोग से बनाया ड्रोसोफिला, ठीक है, एक बनाया, और एक को क्या किया इसी के नीचे, और एक क्या है कहीं जंगल से ले आए, जंगल से लाए ड्रोसोफिला को, ठीक है। दो तरीके की ड्रोसोफिला थी, एक को लैब में बनाया इन्होंने और दूसरे को जंगल से ले आए एज इट इज, जैसे कि जैसी वो थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया उन्होंने कि जो एक जो वन्य थी, यानी कि जो जंगल से लाए थे, वन्य फ्रूट फ्लाई, ठीक है, वन्य फ्रूट फ्लाई की बात करते हैं तो वो क्या था, प्रभावी था। वो क्या था, प्रभावी, ठीक है, वो क्या था, प्रभावी था, ठीक है। जो क्या था, नर था ये, ठीक है, नर था। और इसका शरीर कैसा था, अगर मैं इसके शरीर की बात करूं तो भाई भूरा शरीर था, भूरा शरीर, ठीक है। और आंखें कैसी थी, हाँ, लाल आंखें, भूरा शरीर और लाल आंखें थी इसकी, ठीक है। यानी कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस, ऐसे। फिर जिसे लैब में बनाया गया था, जिसको लैब में बनाया था यानी कृत्रिम प्रयोग से, है ना, कृत्रिम प्रयोग से जो बनाया था फ्रूट फ्लाई, ठीक है, उसका क्या हुआ, वो अप्रभावी थी, ये प्रभावी था, ये अप्रभावी थी, ठीक है। और ये क्या थी, ये मादा थी। और ये मादा कैसी थी ये भी देख लेते हैं, मादा कैसी थी ये, इस मादा की क्या थी, पीला शरीर था, ठीक है, पीला शरीर था। और क्या था, आंखें सफेद थी, सफेद आंखें थी, ठीक है, पीला शरीर और सफेद आंखें, इनको क्या लिखा, वाई डब्ल्यू, ठीक है, वाई डब्ल्यू, ठीक है जी। इतनी चीज समझ में आ गई है अब, है ना। अब यहां पे क्या था, <coughs> यहां पर क्या था कि जो एक्स क्रोमोसोम था <coughs> ये किस पे, यहां पर ये जो कुछ भी होगा किस पे होगा, एक्स क्रोमोसोम पे होंगे। ये जो है, ये जो है, ये क्या है, ये एक्स क्रोमोसोम पे होंगे दोनों के दोनों, ठीक है, किस पे होंगे? ये एक्स पे होंगे, ये भी और ये भी, दोनों के दोनों एक्स क्रोमोसोम पे होंगे। इस चीज को याद रखना बिल्कुल, ठीक है। चलो समझ गए हम यहाँ तक। अब क्या करेंगे, चलो अब इनके जनक बनाते हैं हम। चलो अब जनक बनाते हैं। ये रहे हमारे जनक। जनक बनाएंगे तो क्या होगा, तब हमें पता है कि भैया मादा क्या है, अप्रभावी है। ये रही मादा, यानी कि एक्स एक्स, ये क्या है, अप्रभावी है ये, ठीक है। मादा क्या है, अप्रभावी है, ठीक है। हमको पता है कि ये नर है, एक्स वाई, नर क्या है, हमें पता है ये प्रभावी है, ठीक है। नर क्या है, प्रभावी है ये। तो चलो अब मादा के पास जो गुणसूत्र है वो देखते हैं कैसा है, ऐसे करके है, है ना, इस तरीके से है। तो यहां पर जो मादा के पास है हमको मालूम है कि ये रहे इस तरीके से, क्या है ये, इस तरीके से, क्योंकि दोनों हमने क्या बोला एक्स पे होंगे, है ना, दोनों हमने क्या बोला कि एक्स पे होंगे, तो हमें मालूम है ये समयुग्मजी गुणसूत्र है, है ना, समयुग्मजी है ना, ठीक है, इस तरीके से। तो ये क्या है, समयुग्मजी गुणसूत्र है, समयुग्मजी गुणसूत्र है ये, ठीक है। यहां पे क्या बोला हमने कि भाई पीला शरीर है और सफेद आंख है, इस चीज को ध्यान में रखना। क्या है, पीला शरीर, पीला शरीर, सफेद आंख, ठीक है, पीला शरीर सफेद आंख, इसका मतलब क्या है, वाई और डब्ल्यू सिर्फ, ठीक है, वाई और डब्ल्यू, तो वाई और डब्ल्यू लिखा है हमने सिर्फ, ठीक है। और यहाँ पर क्या है भाई, चलो अब नर बना लेते हैं, नर को थोड़ा अलग कलर से बनाते हैं। लो जी, इस तरीके से नर है, एक एक्स हो गया एक वाई हो गया, इसमें भी ये रहा एक्स ये रहा वाई। तो हमने क्या बोला, जितना भी ये होगा कहाँ होगा, सिर्फ और सिर्फ एक्स क्रोमोसोम पे होंगे जो भी होंगे। तो यहां पर हमने इसको क्या बोल दिया, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस। देखो यहाँ पे इनके बीच की दूरी ज्यादा है, यहाँ पे इनके बीच की दूरी कम है, इस चीज को ध्यान में रखना, ठीक। ये समयुग्मजी है, ये कैसे है, विषमयुग्मजी, विषम युग्मजी हैं ये लोग, ठीक है। चलो ठीक है, और इसको हमने क्या बोला था, ये क्या है, ये है भूरा शरीर और लाल आंख, भूरा शरीर और लाल आंख। अब इनके बीच में क्या होगा, क्रॉसिंग ओवर होगा। इनके बीच में क्या होगा, क्रॉस करवाएंगे हम, है ना। इनके बीच में क्या करेंगे, क्रॉस करवाएंगे। तो क्रॉस करवाएंगे तो एफ वन पीढ़ी की जब हम बात करते हैं, यानी कि एफ वन जनरेशन की हम बात करते हैं, तो देखो वाई का तो कोई रोल ही नहीं है, वाई पे तो कुछ है ही नहीं। तो एक बार वो एक्स इसके साथ करेगा और एक बार वो एक्स इसके साथ करेगा, दोनों के साथ करेगा ये, ठीक है। तो क्या बना हमारे पास, हमारे पास क्या बनेगा फिर एफ वन पीढ़ी में, एक इस तरीके से बन गया, ये तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा, है ना, ये तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा। ये क्या बनेगी हमारी, ये बनी हमारी फीमेल, ठीक, और ये क्या बनेगा, मेल। कैसे बनेगा देखो, अब यहाँ हमारी एफ वन पीढ़ी में क्या होगा ना कि सिर्फ एक ही क्या होगा, एक जो मादा है, सिर्फ ये मादा यही प्रभावी बनेगी। कैसे बनेगी ये देखो, उसका इसके साथ करवा देंगे तो कैसे आया हमारा वाई और डब्लू आया, ठीक, और दूसरे वाला क्या है उसके साथ कराएंगे तो ठीक है, क्या आया इसका, वाई प्लस डब्लू प्लस। ये क्या हो गई, इसका मतलब प्रभावी हो गई, ठीक है, क्योंकि हमने क्या कहा था कि नर प्रभावी था, है ना, हमने क्या कहा था, नर प्रभावी था। अब वही अगर इसकी बात करते हैं तो मेल क्या है यहाँ पे, प्रभावी नहीं है, खाली वाई और डब्लू रह जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो पहली जनरेशन में क्या हुआ भाई कि हमने देखा मादा क्या थी, मादा प्रभावी बनी पहली जनरेशन में, मादा प्रभावी है यहाँ पर, ठीक है, एफ वन पीढ़ी में, एफ वन पीढ़ी में जो मादा है वो क्या है, प्रभावी है, ठीक है। लो ऐसे लिख देते हैं इसको, मादा क्या है, प्रभावी है, ठीक, इतनी बात क्लियर सबको, चलो ठीक है। अब भाई यहाँ पर क्या है, जो क्या है, जनकीय संतति ज्यादा, ये जो जनकीय संतति होती है ये क्या होती है, ये बनेगी यहाँ पर, यानी कि जैसे जनक है वैसे ही संतति बनेगी। और जो दूसरा होगा वो कैसा होगा, पुनर्योजन की, दूसरा जो बनता है वो पुनर्योजन की वजह से बनता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे चलो संलग्नता को देखते हैं कि संलग्नता कैसे होती है, क्या होता है, मतलब कैसे यहाँ पे सब कुछ काम होता है। तो आगे जो भी संतति बनेगी वो क्या होगी, वो जनक की तरह बनेगी बिल्कुल यहाँ पर। तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि क्या, कहाँ, यहाँ लिख देते हैं, चलो हम यहाँ लिख देते हैं कि भाई जो क्या 98.7% जो जनकीय संतति होती है, जनकीय संतति होती है, वो मिलती है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि जीन के बीच में क्या है, दूरी कम है, जो जीन है उसके बीच में दूरी कम है, ठीक है। और जो पुनर्योजन की बात होती है, अगर हम पुनर्योजन की बात करते हैं तो वहां पर सिर्फ हमको 1.3% मिलती है, वहां पे क्या है, दूरी ज्यादा है, दूरी ज्यादा है जीन के बीच में, ठीक है। इतनी चीज क्लियर सबको है ना कि भाई संलग्नता में क्या है, हमको जनकीय संतति ज्यादा देखने को मिलती है 98.7, और जो पुनर्योजन की बात हो रही है यहाँ पर दूरी ज्यादा होती है जीन के बीच में, इसलिए सिर्फ 1.3% देखने को मिलती है यहाँ पर पुनर्योजन वाली संतति। इतनी बात सबको क्लियर हो गई है, है ना, बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए किसी को भी, इसलिए मैं साइड हो गई हूँ कि एक बार देख लो इसको अच्छे से, समझ लो ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। और कुछ बच्चे बोलते हैं स्क्रीनशॉट ले, तो स्क्रीनशॉट ले लो इसका अगर चाहो तो, है ना। चलो अब हम क्या कर रहे हैं भाई, अब हम फिर से बना रहे हैं जनक, ठीक। तो हमने क्या बोला, हमारे पास एक जो क्या थी ये प्रभावी थी, ठीक है। तो इसको हम फिर से कब बनाते हैं, चलो इनको जनक लेके चलते हैं हम। ये क्या है, अब हमारे जनक हैं, ठीक है, फिर से हमारे जनक हैं ये। तो जनक कैसे हैं देख लेते हैं भाई, चलो कि मादा क्या है, प्रभावी है, यहाँ पर हमने ये बोला है, ठीक है। ये क्या है, मादा है, मादा क्या है, प्रभावी है, ठीक है। और नर क्या है, यहाँ पर नर है, ठीक। लो जी इस तरीके से देखो ये वाली मादा इसी तरीके से जाएगी बिल्कुल, वाई डब्लू है ना, और दूसरा क्या जाएगा आपका, वाई प्लस डब्लू प्लस, ठीक। अगर मैं नर की बात करती हूँ तो नर में क्या आएगा आपके पास, वाई और डब्लू, ठीक है, क्योंकि नर हमारे पास क्या था यहाँ पर, अप्रभावी बना था, है ना, इसी वजह से। चलो इसके बाद क्या होगा यहाँ पर, हम्म, फिर जब हम जो हमने यहाँ लिखा है ना इसी को हम दूसरे पेज पे लेके गए हैं, इस वाली एफ वन पीढ़ी को, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एफ टू पीढ़ी में क्या करेगा, जो फीमेल है वो अप्रभावी मादा बनेगी, ठीक है, दो फीमेल बनेंगी यहाँ पर, यहाँ क्या बनेंगी, दो फीमेल बनेगी, दो जनक, और दोनों की दोनों कैसी होंगी, अप्रभावी होंगी। देखते हैं कैसे। मैं अगर एफ टू पीढ़ी की बात करती हूँ, यहाँ पर F2 पीढ़ी की बात कर रहे हैं हम। चलो F2 पीढ़ी को लेकर आते हैं यहाँ पर। कैसे बनाएंगे हम? ऐसे, इस तरीके से एक हो गई, मतलब वहां से एक इसके साथ आ गई और यहां से एक इसके साथ आ गई, ठीक है ना। तो पहली कैसी बनी हमारी? वाई और डब्ल्यू, है ना, ठीक, वाई और डब्ल्यू, ठीक है ना, क्योंकि देखो पहली में दोनों क्या है, अप्रभावी है, है ना, दिख रहा है ना, अप्रभावी और अप्रभावी, ठीक। और दूसरा क्या बना हमारा? हम्म, दूसरा क्या बनेगा हमारा? दूसरा बना हमारा Y plus W plus, ठीक, और क्या बना? वाई डब्ल्यू। यानी कि जो पहली वाली हुई वो क्या हुई? ये हमारी अप्रभावी बनी, अप्रभावी मादा, है ना, और ये क्या बनी? प्रभावी, ठीक है, प्रभावी मादा, ठीक है। तो एक मादा क्या है, जनक के जैसी बन गई, देखो, है ना, एक मादा जनक के जैसी बन गई, यानी कि वो प्रभावी बन गई, और एक क्या बन गई, अप्रभावी बन गई, जैसा नर था, ठीक है। इतनी बात क्लियर। अब यहाँ पर अगर मेल बनेगा, ये तो फीमेल बनी, ठीक, यहाँ पर ये दोनों क्या है, ये मादा बनी, ये दोनों मादा बन गई, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या बनेगा, नर बनेगा। तो अगर मैं नर की बात करूं तो नर कैसे बनेगा? हाँ, नर तो देखो बेचारा वो वैसे ही रह जाएगा, है ना, एक अप्रभावी बनेगा और एक प्रभावी बनेगा। नर भी कैसे बनेगा, उधर लिख देते हैं, चलो इधर जगह कम है ना। हम्म, यहाँ देखो ऐसे आ गया, ये आ गया नर, ऐसे आ गया। यहाँ भी क्या एक प्रभावी है, एक अप्रभावी है, है ना। जब नर का भी तो कराएंगे ना, एक बार इसके साथ और एक बार इसके साथ, नर का भी तो करवाएंगे हम। हम्म, तो पहला क्या मिला हमको यहाँ पे, डब्लू वाई मिल गया, है ना, वाई और डब्लू कहते हैं इसको, ठीक। दूसरे में क्या मिला यहाँ, वाई प्लस और डब्लू प्लस मिल गया हमको, ठीक। और दूसरा तो खाली होता ही है, दूसरा तो खाली होता ही है। तो यहाँ पे क्या है, ये अप्रभावी है, ये क्या है, अप्रभावी, अप्रभावी। हम्म, ये क्या है, नर बनाया हमने, ये क्या है, अप्रभावी, ठीक, ये क्या है, प्रभावी, है ना। तो एक प्रभावी बना, एक अप्रभावी बना। यहाँ पर इसको ब्लू से दिखाना था और कोई याद भी नहीं दिला रहा है, है ना, कोई याद भी नहीं दिला रहा है, यहां से भी चला गया, ठीक है, ये हो गया यहाँ पर। इतनी बात सब बच्चों को क्लियर हो गई है ना, है ना, और होनी भी चाहिए, डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल। चलो अब इतनी बात तो क्लियर है ना। लेकिन अगर यहां पर क्या हुआ, यहां पे पुनर्योजन हुआ, ठीक है, यहां पर अगर पुनर्योजन हुआ, अगर यहां पर पुनर्योजन हुआ तो क्या होगा पुनर्योजन में? तो पुनर्योजन में हमने क्या बोला, 1.3% क्या बनेगी, पुनर्योजन में संतति बनती है, है ना, कितनी, 1.3% बनती है। आह, वन इस टू थ्री लिख रही हूं मैं, वाओ। लो अब आ गया 1.3, ठीक। तो हमने क्या बोला कि 1.3% क्या संतति बनेगी यहाँ पर, पुनर्योजन की बनेगी। तो चलो एक बार ये भी देख लेते हैं, तब इतना कुछ देखा है तो। तो हमने क्या बनाई थी, संतति बनाई थी हमने इस तरीके से, है ना। ये था नर, ठीक, ये था नर और ये थी मादा। हमने क्या देखा इसमें, हम्म, हमने क्या देखा कि भाई क्या देखा था, वाई डब्ल्यू, है ना, वाई डब्ल्यू यही था। और नीचे वाले में क्या था यहाँ पर, वाई प्लस डब्ल्यू प्लस, है ना। तो अगर यहाँ पर मादा बनाते हैं हम, यहाँ पर जब हम मादा बनाते हैं तो मादा कैसी बनेगी, देखो हम यहाँ पे पुनर्योजन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पुनर्योजन की जब बात हो रही है तो मादा कैसी बनी यहाँ पर, क्रॉसिंग ओवर के बाद बनेगी भाई, है ना। मादा और नर कैसे बनेंगे, क्रॉसिंग ओवर के बाद बनेंगे। तो देखो कैसे बनेंगे कि यहाँ पर हमने क्या बोला, इनमें दूरी का, दूरी ज्यादा होगी, इनमें, इनमें क्या होगी, दूरी ज्यादा होगी। कि ये क्या हो गया, हम्म, क्या हो गया यहाँ पर बताओ, अप्रभावी मादा बनेगी तो कैसे, कि वाई और डब्ल्यू, क्योंकि ये क्या है, अप्रभावी है, ठीक, वाई और डब्ल्यू, आई अप्रभावी है तो ब्लू नहीं आएगा, रेड आएगा, है ना, ब्लू को हमने प्रभावी दिखाया था। तो यहाँ पर इस तरीके से आ गया। ये क्या है हमारी, अप्रभावी है। ये क्या है, अप्रभावी मादा है हमारे पास। इसका अगर नर है, इसका अगर नर है, नर कैसा है इसका वो भी देख लो, नर कैसा है इसका, हाँ नर इसका कैसे बनेगा बताओ, नर कैसा बनेगा इसका, हमने तो उसको अप्रभावी बता दिया है, हाँ ठीक है, अप्रभावी बताया ना हमने इसको। अब नर क्या है हमारा, नर हमारा ये क्या हो गया, हम्म नर पे तो हमारा कहाँ गया ब्लू, ये रहा वाई प्लस डब्ल्यू प्लस, ये प्रभावी है, है ना, वाई प्लस और डब्ल्यू प्लस ये प्रभावी है, ठीक है, ठीक है। देखो यहाँ पे इसे क्रॉसिंग ओवर करवा के दिखाते हैं, चलो क्रॉसिंग ओवर करवाते हैं कैसे, इस तरीके से देखो कि हमने क्या कहा, ये क्या है, एक्स एक्स गुणसूत्र है ये हमारे पास, ये रहा एक्स, ये रहा एक्स, ठीक है, ये रहा एक्स और ये क्या, यहाँ क्या है, मादा के गुणसूत्र में क्रॉसिंग ओवर करा रहे हैं हम, ठीक है। कैसे करा रहे हैं कि भाई ये आ गया यहाँ पर और एक यहाँ आ गया, दो इस तरीके से आ गए। पुनर्योजन में इनके बीच की दूरी क्या होती है, ज्यादा होती है, इस वजह से, ठीक। तो ये हो गया वाई, ये हो गया W, Y plus W plus. अब इनके बीच क्या होगा भाई, इनके बीच हमने क्या कहा था, इस तरीके से क्रॉसिंग ओवर होता है ऐसे, ठीक। तो कैसा बना, Y और W प्लस, W और Y प्लस, है ना, Y और W प्लस, ठीक है, Y और W प्लस और W प्लस Y प्लस। तो यहां पर जब मादा बनेगी तो कैसी बनेगी, यहां पर जब मादा बनी तो कैसी बनी, क्या बोला हमने, क्या बनी मादा यहां पर, Y, ठीक है, क्योंकि मिक्स हो गया ना यहाँ पे, और W प्लस, देखो ये वाली, ठीक, हम्म, और इनको कराएंगे तो क्या बनेगा, ये आ गया आपका W, ठीक, और ये क्या है आपका Y प्लस, ठीक है। तो ये क्या बन गया यहाँ पर, हम्म, क्या बन गया यहाँ पर कि भाई यहाँ पर क्या बना, आ, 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 इसमें मैं Y का साइन लगाना तो भूल गई, Y का साइन लगाना तो मैं भूल गई, कैसे लगेगा Y का साइन, ओके रुको रुको रुको, यहाँ पर दो बननी थी, ठीक है, दो बननी थी और हमने क्या बनाई है, सिर्फ एक बनाई है, रुको रुको रुको, दो बननी थी और हमने सिर्फ एक बनाई है, है ना। यहाँ पे दो मादा बनेंगी, एक प्रभावी और एक अप्रभावी। तो ये पहले हमारी मादा है, ठीक है। तो चलो मादा को बनाते हैं। चलो, तो यहाँ पर दो मादा बनेंगी। ये क्या है हमारी, पहली वाली क्या है हमारी, हाँ ये लो, ये हो गई हमारी, ये हमारी अप्रभावी, अप्रभावी, ठीक। और दूसरी जो बनेगी वो प्रभावी होगी। देखो कैसे, ये रहा, ये दूसरी मादा हो गई, ठीक है। ये कैसी बनी हमारी, अप्रभावी बनी। ये क्या हो गया हमारा, वाई और डब्ल्यू, ठीक। और यहाँ क्या हो गया, वाई प्लस और डब्ल्यू प्लस। तो यहाँ पर एक मादा प्रभावी थी और एक मादा अप्रभावी थी, ठीक है ना। क्योंकि क्रॉसिंग ओवर हमने करवाया है, तो अब क्रॉसिंग ओवर से देखो कि यहाँ जब नर की बारी आती है, ठीक है, यहाँ जब अब नर की बारी आती है तो नर कैसा होगा, नर को देखो, नर कैसा आएगा यहाँ पर, देखो इस तरीके से, एक तो इस तरीके से आ जाएगा, ठीक, और दूसरा भी ऐसे आ जाएगा, ये देखो इस तरीके से। नर में क्या आएगा अपने पास, हमने यहाँ क्रॉसिंग ओवर करवाया है, है ना, हमने यहाँ क्रॉसिंग ओवर करवाया है, तो क्या है ये इस तरीके से आए हैं हमारे पास। <clears throat> कैसा आया कि भैया, कैसा आया, ये क्या आ गया अपना वाई, है ना, ये क्या आ गया वाई प्लस, ये क्या आ गया डब्लू प्लस, और ये क्या आ गया <clears throat> अरे यार फिर से गड़बड़ कर दी, हम्म ठीक है। <clears throat> जो डब्लू प्लस था वो है हमारा नीला, ठीक, तो यहाँ हमारे पास आ गया डब्लू प्लस, वाई और डब्लू प्लस। इतना ज्यादा हो जाता है, इतना कंफ्यूजन हो जाता है ना। ये ऐसे <clears throat> ये बना हमारा ऐसे कि Y plus और W और Y और W plus, अभी बिल्कुल करेक्ट है। <clears throat> तो हमारा जो नर था वो क्या था भाई, Y और W plus, यानी कि Y और W plus यानी कि नीला, ये आ गया W plus. और दूसरा क्या था हमारा यहाँ पे, हम्म दूसरा क्या था, Y plus और W, <clears throat> ये आ गया आपका Y plus और ये आ गया आपका W, ठीक। अब यहाँ पर लिखने वाली बात ये है कि जब ये बनेगा तो यहाँ पर क्या बनेगा भाई, यहाँ पर बनेगा आपका पीला शरीर, ठीक है, पीला शरीर बना और लाल आंख बनी, लाल आंख, ठीक है। और यहाँ क्या बनेगा आपका, यहाँ बनेगा भूरा शरीर, ठीक है, भूरा शरीर और श्वेत यानी कि सफेद आंख। अब यहाँ पे क्या मतलब है कि भाई जब क्रॉसिंग ओवर हुआ है तो क्रॉसिंग ओवर जब हुआ है यहाँ पर तो जनक से क्या होगा, अनुपात अलग आएगा यहाँ पर, ठीक है। <clears throat> इतनी बात क्लियर सबको। लेकिन अगर मैं यहाँ मादा की बात करती हूँ तो मादा में क्या मिला है हमको, यहाँ पर, यहाँ मिला है हमको श्वेत शरीर, ठीक है, और लाल आंख, ठीक है। वहीं अगर मैं प्रभावी की बात करती हूँ तो शरीर कैसा है इसका, भूरा, ठीक है, और आंख कैसी है, आंख कैसी है इसकी, हाँ सफेद, ठीक है, ओके ना। चलो, तो ये हमारी मादा ऐसे बनेगी और नर ऐसे बनेंगे यहाँ पर। तो इन चीजों को यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक। और इसी के साथ क्या हुआ कि आज की क्लास यहाँ पर खत्म हुई। उम्मीद करती हूँ कि इतने सारे कंफ्यूजन्स के बाद आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, है ना। आनी भी चाहिए, इतनी मेहनत लगी है, इतना दिमाग लगा है, इतनी बार गड़बड़ी हुई है, तो समझ में आना चाहिए, है ना। चलो फिर आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगली क्लास में। तब तक इसको पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, ठीक है ना। चलो फिर बाय बाय।